Hello and welcome to Unacademy. क्या हालचाल है आप सभी के? शुरुआत करते हैं आज के बहुत ही लाजवाब, बहुत ही बेहतरीन session की। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं स्टूडेंट, आज अनअकैडमी इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। अगर आप अनअकैडमी को सब्सक्राइब करते हो तो मेरे साथ साथ आपको इंडिया के बेस्ट एडुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। आप देख सकते हैं आपके इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स के अंदर आ, आपको एक मेंटरशिप मिलने वाली है, है ना, और आप आगे बढ़ने वाले हैं और अपना ख्वाब पूरा करने वाले हैं। आज का ये session है CSAT मैराथन 1। देखो CSAT मैराथन और वो भी किस पे? कॉम्प्रीहेंशन पे। ये कॉम्प्रीहेंशन बेटा ये वो टॉपिक है जिसको अक्सर हम बोल देते हैं कि कॉम्प्रीहेंशन को भूल जाओ, इसके सहारे आपका CSAT पास नहीं होगा। और मैं ये कहता हूं आप कॉम्प्रीहेंशन को बढ़ो और 50% से ज्यादा हेल्प आपको कॉम्प्रीहेंशन ही करेगा, है ना। अगर यहां से 26-27 क्वेश्चन आ रहे हैं और अगर आपने मेरे साथ प्रैक्टिस कर ली तो आपके यहां ही से सिर्फ कॉम्प्रीहेंशन से 19 से 20 क्वेश्चन ठीक होंगे। और 2 घंटे का ये पेपर होता है आपका, है ना, CSAT का पेपर होता है 2 घंटे का, और मुझे सिर्फ आपका इसमें से 1 घंटा चाहिए। 1 घंटे में मैं आपको 19 से 20 क्वेश्चन सही कर दोगे, इस पोजीशन पे पहुंचा दूंगा। बाकी 1 घंटा है आपको 27 सवाल कुल सॉल्व करने हैं, 1 घंटा बाकी बचा आपके पास 1 घंटा। अभी इस 1 घंटे में आपको यार 7 सवाल सॉल्व करने हैं, 7 क्वेश्चंस। आपकी मर्जी है, मैथ्स और रीजनिंग से 10 करो, 15 करो, 20 करो उस 1 घंटे में, ये आपके ऊपर है। तो कॉम्प्रीहेंशन वो, वो हथियार है जो आपको पीटी पास कराएगा, इस बात को ध्यान रखना। मैं हमेशा सही बोलता हूं। तो ये मैराथन है और वास्तव में आप दौड़ोगे और रिजल्ट यहीं से इंप्रूव होगा, इस बात को ध्यान रखना। तो आज बिल्कुल तंदुरुस्त रहो, 3 घंटे का ये session होने वाला है, आगे बढ़ेंगे शानदार बेहतरीन लाजवाब तरीके से। तो सबसे पहले मेरे बारे में जान लो, मेरा नाम है Naveen Tanwar, 6 year of teaching experience है, 6 टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर रहा हूं, ज्योग्राफी से मास्टर्स किया है और ज्योग्राफी से ही यूजीसी नेट और जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूं। आप लोगों को मेरी क्लासेस या आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन, उनके पीडीएफ चाहिए, नोटिफिकेशन चाहिए तो आपको ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। चैनल का नाम है Unacademy underscore Naveen Tanwar. या सब्सक्रिप्शन से पहले आपका कोई डाउट है बेटा तो भी आप यहीं से आ, मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। दूसरा, ये कम्युनिटी है बेटा, आप में से बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी 1000 के आसपास बच्चे, 1000 बच्चे, नौ सौ पिचानवे छियानवे के करीब आसपास बच्चे हैं जो मुझे कम्युनिटी पे फॉलो कर रहे हैं ना। तो ये संख्या day by day, day by day, day by day बढ़ती जा रही है। तो कम्युनिटी पे आपको वो मटेरियल मिलेगा जो आपको कहीं और नहीं मिलने वाला मेरी ओर से पर्टिकुलरली। तो मैं आप सभी बच्चों को कहता हूं अनअकैडमी की लर्नर ऐप डाउनलोड कीजिए और वहां पे मुझे कम्युनिटी में जाके फॉलो कीजिए। बहुत ही वैल्यूएबल पीटी को तोड़ने फोड़ने वाला मटेरियल मिलने वाला है आपको, वो आपको यहां पे मिलेगा। तो कम्युनिटी पे आप मुझे फॉलो कीजिए, लर्नर ऐप पे जाइए, जिसके पास नहीं है डाउनलोड कीजिए। ये 19 फरवरी तक का ऑफर है बेटा, आज रात 12 बजे तक 20% ऑफ है आपका इसमें। और इसमें चाहे आप जीएस लो चाहे आप कॉम्बो लो, आप देख सकते हैं कॉम्बो पे आपका और आइकॉनिक पे सभी पे छूट है। एक साल का लो, 18 महीने, 2 साल का, साल भर का देखो सिर्फ कॉम्बो आपको 45,000 में पड़ रहा है और आइकॉनिक 63,000। 18 मंथ वाला आपको 53,000 में पड़ रहा है और ये 68,000 में, ये 65,000 में, ये 96,000 में। कब आपको करना क्या है, NAVEEN1 रेफरल कोड का यूज करना है बेटा, तभी आपको एक ऐसा स्मूथ रास्ता मिलेगा कि फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आप सीधा लबासना के अंदर होंगे। ये एक शानदार ऑफर है। देखो आप जानते हो 2021 में 712 वैकेंसी थी, 2022 का जब नोटिफिकेशन आया तो 861 वैकेंसी यूपीएससी ने, मतलब सरकार ने बताया था नोटिफिकेशन में 861 थी। अभी वापस से वैकेंसीज को रिवाइज किया गया है और 1011 वैकेंसीज कर दी गई है। वैकेंसी में अराउंड 20% का हाइक हुआ है। अनअकैडमी ने आपको 20% का डिस्काउंट दे दिया है। उधर 20% बढ़ा है तो अनअकैडमी ने 20% का डिस्काउंट दिया है, तो 20% का फ्लैट डिस्काउंट है। यूपीएससी ने 20% सीट बढ़ाई तो अनअकैडमी ने 20% अपनी फीस घटा दी है। तो आप देख सकते हैं एक साल वाला सिर्फ आपको 45,000 में और 18 महीने वाला सिर्फ 55,000 में। करना क्या है, मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 लगाना है। ये टेस्ट सीरीज है बेटा, 23 फरवरी तक वैलिड है, आ, 50% ऑफर के साथ। मेरा कोड लगा के टेस्ट सीरीज लगाइए, आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। 27 फरवरी को अल्ट्रा कॉम्बैट है, बहुत सारे एक्साइटिंग गिफ्ट वाउचर्स मिलेंगे आपको, स्कॉलरशिप मिलेगी। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन जिस भी बच्चे के पास है उसको live personal coach, live mentoring, mains question answer writing practice, study plan, open house with educators है। लाइव मेंटरिंग जो प्रोग्राम है, मेंटरशिप प्रोग्राम है, हर बच्चा अपने एडुकेटर के साथ वन टू वन इंटरेक्ट कर सकता है, अपने डाउट स्ट्रेटेजी बना सकता है। जो बच्चे को सिर्फ जनरल स्टडीज का सब्सक्रिप्शन लेना है, 1 साल, 2 साल, 3 साल कोई भी ले, NAVEEN1 कोड आपको अप्लाई करना है। सेम आपका आइकॉनिक में भी 1 साल, 2 साल, 3 साल कुछ भी ले, कोड NAVEEN1। ज्योग्राफी अगर आपका ऑप्शनल है तो अनअकैडमी प्लस पर मॉर्निंग 9 AM पर ऑप्शनल का बैच चल रहा है, आके ज्वाइन करिए मुझे। 1 साल, 2 साल, 3 साल कोई भी लो। जो बच्चे वन टाइम पे नहीं कर सकते, लोन के जरिए ईएमआई में चुका सकते हैं। ये जीरो इंटरेस्ट रेट पे है, कोई अप, 2 घंटे में अप्रूव हो जाएगा। मिनिमम पेपर वर्क है, फ्लेक्सिबल टेन्योर है। लोन का फॉर्म इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में या मुझे टेलीग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं। शुरुआत करते हैं आज के session की। पहले आपके हालचाल जान लेते हैं, क्या हाल है आप लोगों के, जल्दी से बताइए।
कहां हो आप सभी लोग? पकड़ के लेके आओ यार सबको। हिंदी माध्यम का रिजल्ट बदल रहा है, आपको पता है? हिंदी माध्यम का रिजल्ट बदल रहा है और आप सोए हुए हो। ठीक है, बहुत बढ़िया, मस्त, सुन पा रहे हैं? ओके, बहुत ही जबरदस्त है। ठीक है, सभी को पकड़ के लेके आओ बेटा, है ना, एक बार मैराथन session है ये। ठीक है, बहुत ही बढ़िया, चलो शुरुआत करते हैं। तो अभी बाकी बच्चे आते रहेंगे, है ना। देखो बेटा, कॉम्प्रीहेंशन है ना, बेसिकली हमें प्रॉब्लम कहां है, मतलब पहले हम बेसिक प्रॉब्लम समझेंगे। कॉम्प्रीहेंशन की बेसिक प्रॉब्लम क्या है? बेसिक प्रॉब्लम है एक तो हमारी रीडिंग स्किल, रीडिंग स्किल। अभी हमारी रीडिंग स्किल पुअर हो चुकी है, इस बात को आपको मानना पड़ेगा। हमने क्या कर दिया, हम सिर्फ और सिर्फ नोट्स के पीछे भाग रहे हैं। इस टीचर का नोट्स, उस टीचर का नोट्स, वो नोट्स। अभी आपको करंट अफेयर भी पढ़ना है तो इस टीचर की क्लास, उस टीचर की क्लास, सब कुछ आपको बना बनाया चाहिए। आपको आसान लैंग्वेज की आदत पड़ गई है। तो पहला तो हमारा रीडिंग स्किल थोड़ी सी पुअर हो गई है, उसको हम इंप्रूव करेंगे। उसके लिए मैं रेगुलर आपको आर्टिकल दे रहा हूं। दूसरा, इससे भी बड़ी समस्या क्या है, रीडिंग स्किल पुअर है तो हमारा जो एनालिटिकल अप्रोच है वो भी पुअर है। आपने <coughs> सॉरी बचपन में देखा होगा बेटा, जब आप स्कूल में कॉलेज में गद्य गद्य पढ़ते थे, है ना, गद्य पद्य पढ़ते थे, तो हम पढ़ते थे तो हमें समझ नहीं आता था। फिर हमारे टीचर हमें पढ़ के उसका मतलब बताते थे तो हमें अचानक से समझ में आ जाता था। पढ़ते थे ना। आप ये सोचो, आपने अपने स्कूल कॉलेज के बाद जब से आप यूपीएससी की प्रिपरेशन में आए हो, क्या आप उस हैबिट में हो? मैक्सिमम या तो नोट्स पढ़ रहे हैं या हम गाइड पढ़ रहे हैं। ओरिजिनल टेक्स्ट हमने पढ़ना बंद कर दिया। तो एक तो उसको पढ़ो। दूसरा, कॉम्प्रिहेंशन के साथ जो एक बेसिक जो समस्या है, इसके टेलेंडर वर्ड है, टेल एंड वर्ड है इसके। वो ऐसे शब्द पूछता है जिनका मतलब हमने कभी सुना ही नहीं। वो पूछता है आपसे इन्फरेंस, इस पैसेज के आधार, इस पैसेज का इन्फरेंस क्या है, ओके, कॉरोलरी क्या है, ये हमने कभी नहीं पढ़ा। वो वो बोलता है इंप्लाई क्या है, वो आपसे पूछता है इसका क्रक्स क्या है, क्रक्स पूछता है, मेन आइडिया पूछ रहा है वो आपसे, ओके, वो आपसे पूछता है इस पैसेज के आधार पे इसका इंप्लीकेशन क्या है, आप बोलोगे सर आपने ये हिंदी में क्यों नहीं लिखे? उसका हिंदी में ना लिखने का कारण है बेटा, हिंदी में यूपीएससी इसी चीज को तीन तरीके से लिख सकता है, एक दो तीन। आपके मन में आ गया कंफ्यूजन। इंग्लिश में बस वो इन्फरेंस ही लिखेगा। मैं आपको कोई भी इंग्लिश पैसेज को पढ़ने का सजेशन नहीं दूंगा, बस बस मैं आपको कहूंगा कि आपको जब आप पैसेज सॉल्व करें तो इंग्लिश, क्योंकि पैसेज हिंदी और इंग्लिश में दोनों में दिया गया होता है, तो बस आपको यह देखना है कि उसने इन्फरेंस पूछा है इंग्लिश वाले से, कोरोलरी पूछा है, इंप्लाई पूछा है, क्रक्स पूछा है, मेन आइडिया पूछा है, इंप्लीकेशन पूछा है या अजम्पशन पूछा है। उसने पूछा क्या है, उसने आपसे पूछा क्या है, बस अंग्रेजी में आपको यह देखना है। मैं इन सब, इन श, जितने भी शब्द है, टेलेंडर वर्ड है, इन सब का आपको मतलब बता दूंगा, जिससे आपका रास्ता थोड़ा और आसान हो जाएगा। Are you getting? समझ में आ रहा है आपको ये क्या हुआ? क्या आप लोग सुन पा रहे हैं मुझे? एक सेकंड रुकिए, लग रहा है कुछ बच्चों को दिक्कत आ रही है, एक सेकंड रुक जाइए बस। ओके, एक सेकंड, ठीक है, ओके, इट्स क्लियर। एक बच्चे का, बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे थे सर क्लास ओपन नहीं हो पा रही, लेकिन ठीक है, मैंने देखा है क्लास चल रही है, कोई इश्यू नहीं है क्लास में। तो हमें यह समझना है बेटा, तो जैसे वो हिंदी में लिख रहा है सर्वाधिक महत्वपूर्ण निहितार्थ, देखो सर्वाधिक महत्वपूर्ण निहितार्थ, फिर कहता है वो श्रेष्ठ रूप से निहित, एक और हिंदी में कुछ और बोल सकता है लेकिन इंग्लिश में वो बोलेगा इंप्लाइड, है ना, जो मैंने आपको बोला है इंप्लाई शब्द का मतलब जान लेंगे। वो आपसे पूर्व धारणाएं, उसका मतलब है अजम्पशन आएगा। उसके बाद सर्वाधिक तर्कपूर्ण अवधारणा, देखो पूर्व धारणा, सर्वाधिक तर्कपूर्ण अवधारणा, मोस्ट लॉजिकल अजम्पशन। तो बस हमें इन शब्दों का मतलब जानना है कि अजम्पशन का मतलब क्या है, इंप्लाइड का मतलब क्या है, इंप्लीकेशन का मतलब क्या है। ओके, क्या होता है इंप्लीकेशन का मतलब, इन्फरेंस का मतलब क्या है, क्रूशियल मैसेज क्या कहना चाहता है वो, ओके, या बेस्ट ये क्रिटिकल मैसेज क्या है, ओके, मेन आइडिया क्या है, ये सारी की सारी चीजें एक बार हमें जाननी पड़ेगी बेटा। आप अपनी कॉपी पेंसिल उठा लो, है ना, कॉपी पेन उठा लो और इन सब का मैं आपको मतलब बता रहा हूं। एक बार 15-20 मिनट हम पहले इन सारी चीजों को जानेंगे, उसके बाद हम प्रैक्टिस शुरू करेंगे। ओके, <clears throat> और जिस बच्चे ने ऑलरेडी पहले से ये लिखा हुआ है, समझा हुआ है, उसके लिए तो और भी आसान है, वो बस रिवाइज कर लेगा मेरे साथ।
आ, जैसे कहेगा वो मूल भाव क्या है, बेस्ट रिफ्लेक्ट द क्रक्स क्या है, बेस्ट सम अप क्या है, उप सिद्धांत क्या है, बेस्ट रिफ्लेक्ट द कोरोलरी। तो हमें सिर्फ इन शब्दों के मतलब जानने हैं। एक बार हमारे पास मतलब आ गए फिर हम पैसेज शुरू करने वाले हैं। तो ये मैं एक एक करके आपको मतलब बता देता हूं। सबसे पहले बात करते हैं कंक्लूजन की। अगर वो आपसे यूपीएससी पूछता है कंक्लूजन कि इस पैसेज का कंक्लूजन क्या है, यानी कि देखो पैसेज है हमारा, आपको यूपीएससी देखो करता क्या है, ऐसे आपको एक पैसेज दे देगा, ये आपको एक पैसेज देने वाला है यूपीएससी, और इस पैसेज पे बेस्ड आपसे पूछेगा इस क्या इन्फ्रेंस निकलता है। तो हमें पैसेज को पढ़ना है और पैसेज को पढ़ने के बाद जब वो ये क्वेश्चन पूछता है इन सारी चीजों का मतलब जानना है। तो अगर वो आपसे पूछता है कंक्लूजन क्या है, तो इसका मतलब है आपने अपना पैसेज पढ़ा। सबसे पहली बात आपने पैसेज पढ़ा, ये आपका पैसेज था, ये आपने पैसेज पढ़ा। तो कंक्लूजन कहता है जो ये दिया गया पैसेज है इसमें हो सकता है बहुत सारे फैक्ट्स हो, ओके, इसके अंदर बहुत सारे फैक्ट्स है, इसके अंदर बहुत सारे एविडेंसेस दिए होंगे, इसके अंदर कोई स्टेटमेंट दिए गए होंगे, ओके, बहुत सारे आपको पढ़ के कुछ ऑब्जर्वेशन आपको पता चला होगा। इसके दिए गए पैसेज में जो फैक्ट दिए गए हैं, जो एविडेंस दिए गए हैं, जो स्टेटमेंट दिया गया है या वो ऑब्जर्व कर रहा है ऑथर, उसके आधार पे आपको अपना ओपिनियन बनाना है। ओपिनियन कि आप क्या सोचते हो, ओपिनियन या आपको कुछ जजमेंट देना है। तो जो कंक्लूजन जो कहता है, सुनो इस चीज को ध्यान रखना, कंक्लूजन कहता है कि जो पैसेज में है उन्हीं फैक्ट्स को, एविडेंस को, स्टेटमेंट को, ऑब्जर्वेशन को ध्यान में रख के आपको आंसर देना है या आपको अपना ओपिनियन बनाना है। आप इसमें no outside knowledge, no outside knowledge, बाहर के कोई भी ज्ञान का आप इस्तेमाल नहीं करोगे। अगर कंक्लूजन पूछा है तो सिर्फ पैसेज के अंदर जो फैक्ट्स है, जो एविडेंस है, जो स्टेटमेंट है, जो आपको ऑब्जर्वेशन मिल रहा है, उसी के बेस पे आपको अपना आंसर देना है। दिस इज कंक्लूजन, भटकना नहीं है। ओके, ये बात याद रहेगी। ये हुआ है हमारा कंक्लूजन, नो आउटसाइड नॉलेज, आप बाहर का और अपना कोई भी ज्ञान इस्तेमाल नहीं करोगे।
और कुछ कंक्लूडिंग शब्द भी होते हैं जिसके आधार पे आपको पता चल जाएगा कि ये ऑथर पैसेज में क्या कहना चाहता है। वो लिखेगा इस प्रकार, अतः, ये शब्द यूज करेगा, सो, देयरफॉर, ये शब्दों को यूज करने वाला है। तो ये शब्द जहां भी आ जाए तो समझ जाना वो कहीं ना कहीं कंक्लूजन देने वाला है या अपना कंक्लूडिंग रिमार्क देने वाला है। तो हमें समझ में आ जाएगा वो इस प्रकार, अतः, सो, देयरफॉर ऐसे शब्दों को इस्तेमाल कर रहा है, इसका मतलब अभी वो अपना कंक्लूजन बताने वाला है। पैसेज से ही डराइव होगा, बाहर नहीं जाना। Is it clear? फटाफट बताओ, जो जो बातें समझ में आती रहे थम्स अप करते रहो मुझे। Okay, well done. दूसरा, दूसरा है इन्फरेंस। जब वो आपसे इन्फरेंस पूछता है तो इन्फरेंस में भी क्या करना है बेटा, दिया गया जो पैसेज है आपका, जो ये पैसेज है, इस पैसेज में जो भी आपके पास फैक्ट्स है, जो भी एविडेंस है, जो भी आपके स्टेटमेंट्स है, जो भी उसने कहा है, आपका जो भी ऑब्जर्वेशन है, इसी के आधार पे आपको अपना ओपिनियन बनाना है, अपना ओपिनियन या अपना जजमेंट देना है। आप बोलोगे सर फिर इस इन्फरेंस में और उस कंक्लूजन में क्या फर्क हुआ? इन दोनों के बीच में बेसिक फर्क है बेटा। हम जहां कंक्लूजन में आउटसाइड नॉलेज, आउटसाइड एक्सपीरियंस, अपने प्रायर एक्सपीरियंस का इस्तेमाल नहीं कर सकते थे, यहां पे हम अपने पूर्व ज्ञान, अपने पूर्व ज्ञान का, अपने अनुभव का, प्रायर नॉलेज और एक्सपीरियंस का इस्तेमाल कर सकते हैं, कर सकते हैं, कर सकते हैं। मतलब अगर आपको पढ़ के वैसे ही आंसर मिल गया देन बहुत अच्छा, और अगर नहीं मिला तो वहां पे आप अपना पूर्व ज्ञान अनुभव इस्तेमाल कर सकते हैं। आप बोलोगे सर समझ में नहीं आया, क्या कहना चाहते हो? तो मैं कहना यह चाहता हूं, एक एग्जाम्पल ले लो। आप गली से गुजर रहे हो, है ना, अचानक से आपको एक कुत्ता नजर आ गया, वो लंबे लंबे दांत निकाल रहा है, आपकी तरफ ऐसे देख रहा है। अगर आपके पास पूर्व अनुभव है, पूर्व अनुभव है, आपको पूर्व में किसी डॉग ने बाइट किया हुआ है, कुत्ते ने काटा हुआ है, तो आपका मन सीधा कहेगा अरे भाई ये दांत निकाल रहा है, ये काट सकता है।
समझे? आपका प्रायर जो एक्सपीरियंस था, यार नहीं पिछली बार भी जब कर रहा था तो वो ऐसे ही दांत निकाल रहा था, अभी ये अपने पिछले दो पैरों पे और थोड़ा सा पीछे को हो रहा है, अभी अटैक कर सकता है भाई, बच के रहना। तो यहां पे आपने अपना प्रायर नॉलेज एक्सपीरियंस यूज करोगे आप। ओके, अब ये आप बोलोगे सर कुत्ते वाला तो पैसेज नहीं आने वाला, कुछ और ज्यादा प्रैक्टिकल एग्जांपल दो, मैं देता हूं एक और एग्जांपल लो। जैसे आर्कटिक एरिया है, मैं आर्कटिक इसलिए बोल रहा हूं यूपीएससी का फेवरेट है। Arctic, climate change, climate change, okay, और आपका एग्रीकल्चर, ये यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक है। इनमें से हर साल दो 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 तीन दो तीन चार आपको इतना पैसेज मिलेगा। तो जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको कि जो आर्कटिक है, आर्कटिक क्षेत्र को लेके एग्जांपल सुनो बेटा। जो हमारा आर्कटिक क्षेत्र है, इस आर्कटिक क्षेत्र को लेके मैं कहूं कि यूएसए, रशिया, कनाडा, बहुत सारे यूरोपियन कंट्री है, उनके बीच में कंपटीशन चल रहा है, कंपटीशन चल रहा है, कंपटीशन चल रहा है। तो ये अगर ऐसा कोई पैसेज है और आपके पास पूर्व अनुभव है आईआर का, इकोनॉमी का, आप जानते हो कि आर्कटिक को लेके बड़ा कंपटीशन चल रहा है, वहां पे ऑयल के रिजर्व है, या जब अगर वहां पे आइस मेल्ट होती है और वहां का नया जो लैंड आपको प्राप्त होगा उस चीज को लेके कहीं वो आपस में तो नहीं झगड़ रहे, तो आपके पास प्रायर आपका नॉलेज है, आप यहां इस्तेमाल कर सकते हैं कि इसका कारण क्या हो सकता है। ओके, तो उसका कारण क्या हो सकता है? पहली पहली बात वहां के रिसोर्सेज हो सकते हैं, ओके, और उसका जियोपॉलिटिकल जो उसका महत्व है, जो उसका भू राजनीतिक महत्व है, उसको लेके वो कहीं आपस में तो नहीं झगड़ रहे। तो यहां पे आपके पास अनुभव, आपके पास स्कोप होता है इन्फरेंस में कि आप अपने प्रायर नॉलेज का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको सिर्फ और सिर्फ पैसेज से आंसर नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, दो तरह के क्वेश्चन आते हैं। एक क्वेश्चन वो होता है जो डायरेक्टली आपको पैसेज से मिल जाएगा डायरेक्ट, और जो सेकंड होता है वो इनडायरेक्ट होता है, जिसको आप बोलते हो इन्फरेंस है, डायरेक्टली आपको वहां से नहीं मिलेगा। तो यूपीएससी आपको ये पैसेज देगा कि आर्कटिक में USA, Russia, Canada, European countries आपस में उनके बीच में टसल है, दुनिया की भू राजनीति का केंद्र बन चुका है, ऐसे कुछ सारी चीजें देगा। और नीचे स्टेटमेंट बिल्कुल डिफरेंट, जो आपसे क्वेश्चन में पूछेगा ना वो बिल्कुल ही डिफरेंट पूछ लेगा। आप पैसेज को ढूंढते रहोगे और आपके जो क्वेश्चन है वो कुछ डिफरेंट ही उस पर पूछे गए। आप बोलते रहोगे अरे मिल ही नहीं रहा पैसेज में तो उत्तर नहीं मिलेगा, वो इन्फरेंशियल है बेटा, इनडायरेक्ट है। आपका एनालिटिकल अप्रोच कितना है, लॉजिकली आप उसको कितना ड्राइव कर पा रहे हो, उस पर डिपेंड करेगा। समझ में आया? फटाफट बताओ, ये पॉइंट समझ में आया इन्फ्रेंस वाला? ठीक है, तो ये इन्फरेंस हो गया हमारा। नेक्स्ट चलते हैं। फिर आप कहोगे सर वो अजम्पशन क्या है? अजम्पशन, अजम्पशन पूर्व धारणा जिसको आप बोलते हो, ये अजम्पशन क्या है? देखो बेसिकली अजम्पशन है हमारा बिलीफ सिस्टम, अजम्पशन है बिलीफ सिस्टम, और सब लोगों का बिलीफ सिस्टम अलग अलग हो सकता है। मेरा बिलीफ सिस्टम अलग हो सकता है धर्म को लेके, अर्थव्यवस्था को लेके, लोगों को लेके, आपका कुछ और हो सकता है। तो यानी कि अजम्पशन का मतलब है पैसेज में ऑथर, यानी कि जिसने वो पैसेज लिखा है उसका एक बिलीफ सिस्टम है, वो अपने उस बिलीफ सिस्टम के आधार पे उसने वो पैसेज लिख दिया, वो सही भी हो सकता है, उसका बिलीफ सिस्टम गलत भी हो सकता है। अभी लेकिन अगर अजम्पशन आ जाता है, अगर अजम्पशन आ जाता है पैसेज में, तो बस ध्यान रखना जो पैसेज में ऑथर कह रहा है, पैसेज में जो ऑथर ने कहा उसको आपको सही मान के चलना पड़ेगा। हो सकता है आपके बिलीफ सिस्टम से वो डिफरेंट हो, लेकिन अगर वो पूछता है अजम्पशन, यानी कि जो पैसेज आ गया उसी पैसेज को दिमाग में रखना है। एग्जाम्पल दूंगा, डोंट वरी। जैसे कोई बंदा कह सकता है, देखो ये अजम्पशन या आपका बिलीफ सिस्टम हो सकता है कि जो वामपंथी लोग होते हैं, वामपंथियों का कहना है कि दुनिया की सारे जो जितने भी प्रॉब्लम्स है उनका कारण आर्थिक है। ये इनका अपना है, इनका अपना नजरिया सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। और आप सोचो कोई धार्मिक व्यक्ति है जिसका ईश्वर में, धर्म में बहुत ज्यादा विश्वास है, वो कह सकता है दुनिया की सारी प्रॉब्लम है उनके कारण के पीछे ईश्वरीय इच्छा है, वो जो भी करा रहा है ईश्वर करा रहा है। तो इसका अपना अलग दृष्टिकोण हो गया। आपका कोई, आप में से कोई और एक बच्चा है मिस्टर ए, इसका अपना अलग बिलीफ सिस्टम हो सकता है। तो वो अपने बिलीफ सिस्टम के आधार पर सिचुएशन को ऑब्जर्व करता है और पैसेज लिख देता है। तो अजम्पशन में हमें जो ऑथर है वो किस बिलीफ सिस्टम से सोच रहा है, बस हमें भी ऐसे ही सोचना है। कई बार कहते नहीं एक बार मेरी सुनो, होता है ना जब बहुत सारे लोग बैठे होते हैं, कोई विवाद होता है, कोई मुद्दा होता है, कहता है मेरी सुनो। अब आप उसकी सुनते हो, वो सही भी हो सकता है और वो गलत भी हो सकता है, तो आपको उसकी सुननी है। तो अजम्पशन में जो ऑथर कह रहा है उसके हिसाब से आपको पैसेज को देखना है।
Is it clear? मैं अक्सर एक एग्जांपल देता हूं बच्चों को अजम्पशन के लिए कि आपका खुद का ऑब्जर्वेशन है, आपका कोई दोस्त है, आपका कोई दोस्त है मिस्टर महेश, है ना। अब, अब आपने उसको देखा, उसके चेहरे को देखो, आपको लगा यार वो तो बड़ा उदास नजर आ रहा है, चार दिन पहले ही मुखर्जी नगर की गलियों में देखा था तो बड़ा खुश था, दोस्तों के साथ घूम रहा था, अभी कल रात रिजल्ट आया यूपीएससी पीटी का और आज उसको देख रहे हैं तो थोड़ा उदास नजर आ रहा है। अब आपके दिमाग में बहुत सारे ख्याल आएंगे, आपका बिलीफ सिस्टम है, जैसे आप हो, आपको, आपको लगेगा यार महेश इसका चेहरा उदास लग रहा है, पीटी फेल कर गया, शायद पीटी फेल कर गया, एक कारण तो ये हो सकता है इसलिए उदास है बेचारा, बात ही नहीं कर रहा किसी से, है ना, अकेला बैठा है, रो रहा है। दूसरा, दूसरा कारण क्या हो सकता है, उसको लग सकता है रात रूममेट के साथ पता नहीं क्या हो गया होगा, या उसका जो भी हो सकता है उसका कोई पर्सनल इश्यू चल रहा होगा, है ना, तो उसके कोई पर्सनल मैटर पे लेके हो सकता है वो परेशान हो सकता है, और, और भी कुछ हो सकता है, हो सकता है उसको कोई फाइनेंशियल इश्यू आ गया हो। कारण बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन अगर आप ये मान रहे हो कि वो पीटी फेल कर गया इसलिए उदास है, तो ये आपका बिलीफ सिस्टम है। महेश से पूछा भाई आपको क्या हुआ, आप ऐसे उदास क्यों हो? अभी महेश से नहीं पूछा, ये आप, ये मिस्टर एक्स था, इसका ऑब्जर्वेशन था वो महेश के फेस को देख के। लेकिन आपने महेश से जाके पूछा, अगर आपको वास्तविकता जानी, ये तो उसका बिलीफ था कि पीटी फेल कर गया होगा। महेश से जाके पूछा, उसने बोला यार नहीं पीटी तो पास हो गया है, पीटी पास हो गया है, लेकिन आज यार पापा की बहुत याद आ रही है ना, पापा की बहुत याद आ रही है, मां की बहुत याद आ रही है, और वो, वो हमेशा से ही चाहते थे कि मैं ias बनूं, आईपीएस बनूं, लेकिन कोई हो सकता है उसकी लाइफ में हादसा हो गया, उसकी, उसकी लाइफ में अभी उसके मॉम डैड के साथ कुछ हो गया, वो नहीं है इस दुनिया में, कुछ भी हो सकता है, वो, वो उस, उस प्रॉब्लम में उदास है। पिक्चर ही बदल गई। समझ रहे हो इस चीज को? तो अजम्पशन में ऑथर जो कह रहा है हमें उसी हिसाब से सोचना है, अपना दिमाग मत लगाओ। आ रही है आपको समझ में? Is it clear? बहुत बढ़िया, ठीक है। सीएपीएफ में, बैंकिंग में, एसएससी में, दुनिया के किसी भी एग्जाम में कॉम्प्रिहेंशन आएगा, मैं आपको बता रहा हूं, इससे ज्यादा अच्छा एक्सप्लेनेशन, इससे ज्यादा आपको आनंद और इससे ज्यादा आपके सोचने समझने की क्षमता का विस्तार नहीं होगा। अभी तो हमने पैसेज पढ़ने शुरू नहीं किए, अभी तो मैं आपको समझा रहा हूं चीजें।
ओके ओके, फिर ये अजम्पशन हो गया। अजम्पशन, अजम्पशन के बाद चलते हैं अभी हम नेक्स्ट चलते हैं हम इंप्लाई। तो इंप्लाई अगर वो पूछ लेता है क्वेश्चन में कि इंप्लाई से क्या मतलब है, इंप्लाई का मतलब है ऑथर आपको कुछ हिंट करना चाह रहा है, वो आपको कुछ संदेश देना चाह रहा है, वो आपको कुछ सजेस्ट करना चाह रहा है, वो आपको कुछ हिंट करना चाहता है, सजेस्ट करना चाहता है, लेकिन वो डायरेक्टली आपको पैसेज में नहीं मिलेगा। याद रखना, ये आपको डायरेक्टली पैसेज में नहीं मिलेगा कि वो लाइन एग्जैक्टली आपको, एग्जैक्ट लाइन आपको पैसेज में मिल जाए। एग्जैक्ट लाइन नहीं मिलेगी आपको कि वो हिंट क्या करना चाहता है। ओके, हिडन है वो, तो ये इंप्लाई है, वो कुछ आपको संदेश देना चाहता है, वो आपको कुछ सजेस्ट करना चाहता है। समझो, पहले नहीं सुनते थे आपने कि ऑथर ने कुछ कह दिया, कवि ने कुछ कह दिया, आप उसका मतलब निकाल रहे हो कि ये क्या कहना क्या चाहता है, ये कुछ संदेश देना चाह रहा था। वो पृथ्वीराज चौहान और चंदबरदाई का किस्सा याद है ना? पृथ्वीराज चौहान और चंदबरदाई का किस्सा, वो वो कविता में ही बता देता है उसको एग्जैक्टली। वो जो बोल रहा होता है, गान गा रहा होता है कि एग्जैक्ट ये लोकेशन है और ये ऐसे ऐसे तीर चला दो, हो जाएगा काम। फिर आया आपका क्रक्स या क्रूशियल मैसेज। क्रक्स या क्रूशियल मैसेज क्या होता है, ये आपको पैसेज को पढ़ के स्पष्टतः पैसेज में ही मिल जाएगा, है ना, स्पष्टतः आपको पैसेज में ही मिल जाएगा, आपको कहीं हिडन नहीं है। आपको पैसेज पढ़ोगे, पढ़ते ही समझ में आ जाएगा कि ये कहना क्या चाहता है। बस क्रक्स का मतलब ये है, मैं सब बच्चों को बोलता हूं कि जब भी कोई भी पैसेज पढ़ो ना तो थ्री इडियट वाला मूवी का वो ध्यान रखो, जब आमिर खान से उसका प्रोफेसर पूछता है अरे भाई कहना क्या चाहते हो, तो क्रूशियल मैसेज का मतलब ये है आपने पैसेज पढ़ा, पैसेज पढ़ने के बाद आप ये फील कर जाओ आपकी ये कहना क्या चाहता था, वो क्रूशियल मैसेज मतलब वो पढ़ा हुआ जो लिखा हुआ है उसी आधार पे आपने डिसीजन लिया कि यार ये ये कहना चाह रहा है, तो स्पष्टतः आपको ये पैसेज में ही मिल जाएगा।
ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा चलता है, अ, इंप्लीकेशन। इंप्लीकेशन, अगर वो आपसे पूछता है इंप्लीकेशन कि इस पैसेज का इंप्लीकेशन क्या है, इंप्लीकेशन इंग्लिश में ही याद रखेंगे बेटा, ये शब्द इंग्लिश में याद रखो। इंग्लिश वाले पैसेज से बस ये देखेंगे कि वो पूछना क्या चाह रहा था क्वेश्चन में। वो उधर इंप्लीकेशन देखा तो हमें इंप्लीकेशन का मतलब पता है, उत्तर देंगे उसी हिसाब से। अब ये कहता है इंप्लीकेशन का मतलब है कई बार पैसेज के अंदर कारण, किसी सिचुएशन, बहुत सारे उसके ग्राउंड दिए होते हैं, आपको कारण दिए होते हैं, है ना, आपको कुछ प्रभाव दे देगा कि इस वजह से ये हो रहा है, और आपसे कुछ सॉल्यूशन पूछ लेगा कि आप क्या करोगे, है ना, क्या करना चाहिए, सॉल्यूशन क्या है। जैसे आपने बोला कारण दे दिया कि हर साल या मानसूनी वर्षा में परिवर्तन देखने को मिल रहा है, लाल नीना की घटनाएं हो जाती है, बाढ़ की सिचुएशन हो जाती है, और अक्सर हमने ये देखा है, हम ये नहीं कर पाते, वो नहीं कर पाते, तो वो आपको कारण दे दिया। जैसे कारण है बाढ़ का, है ना, प्रभाव दिया बाढ़, कारण है इसका वर्षा, तो आपसे पूछेगा आपको क्या करना चाहिए, तो बाढ़ को रोकने के लिए आप क्या कर सकते हो, बाढ़ को रोकने के लिए आप बांध बना सकते हो, ओके, और बेहतर नियोजन कर सकते हो, ओके, आप मिटिगेशन के उपाय अपना सकते हो, कुछ भी आप कर सकते हो। तो इंप्लीकेशन में कारण प्रभाव, कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप बताई गई होती है। उस पूरे पैसेज के अंदर आपको बहुत सारे कारण मिलेंगे, उनके इंपैक्ट मिलेंगे कि भाई भारत में लोगों को फूड नहीं मिल रहा तो वो क्या है, माल न्यूट्रिशन के शिकार है। महिलाओं को अच्छे से उनका पोषण नहीं हो पा रहा तो उनके बच्चे भी किसके शिकार हो गए, कुपोषण के शिकार हो गए। तब आप क्या करोगे, सॉल्यूशन में क्या होंगे, सॉल्यूशन क्या करोगे आपको, तो उस टाइप से आपसे वो सॉल्यूशन पूछेगा। देन अगेन आपको सॉल्यूशन पैसेज में नहीं मिलने बेटा, ये आपकी नॉलेज आपको हेल्प करेगी कि इस पोजीशन का सॉल्यूशन क्या हो सकता है। तो जो बच्चे का माइंडसेट ये है ना बेटा, मैं साफ साफ बता देता हूं, जो ये सोच के चल रहा है कि सारे पैसेज का कॉम्प्रिहेंशन का उत्तर उसको इसी पैसेज से मिलेगा, तो आप मात्र 20 से 30% पैसेज ही ठीक कर पाओगे, याद रखना, बाकी ठीक नहीं होने वाले आपसे। तो ये भी आपकी एक पूर्व धारणा है, उसको बदल दो कि जो पैसेज में है उसी से ही आंसर आएगा। नो, सब केस में ऐसे नहीं होने वाला। हो सकता है 50% केस में हो जाए, लेकिन सब में तो नहीं होने वाला। अगर वो कंक्लूजन है तो हो जाएगा, अगर अजम्पशन है तो हो जाएगा, और अगर वो क्रूशियल मैसेज है तो हो जाएगा, बाकी में नहीं होगा। क्योंकि जो कंक्लूजन है वो पैसेज से ड्राइव कर रहे हैं हम, जो क्रूशियल मैसेज है, मेन आइडिया है, वो भी हम पैसेज से ड्राइव कर रहे हैं, और जो अजम्पशन है उसमें भी हमें पैसेज में ही रहना है। लेकिन अगर उसने आपसे इन्फरेंस पूछ लिया, उसने आपसे इंप्लाई पूछ लिया, उसने आपसे इंप्लीकेशन पूछ लिया, तब आपको पैसेज से उत्तर नहीं मिलने वाला।
आ रही है बात समझ में? जल्दी से बताओ, जल्दी से जवाब दीजिए आप मुझे। <clears throat> ओके, बहुत ही बढ़िया, गॉट इट। नेक्स्ट आया हमारा कोरोलरी। ये कोरोलरी वाला क्या है? कोरोलरी के क्वेश्चन कम ही आते हैं, लेकिन अगर कोरोलरी के बारे में हमें नहीं पता तो हम कोरोलरी को सॉल्व कर भी नहीं पाएंगे बेटा, इस बात को भी ध्यान रखना। ये आया कोरोलरी। कोरोलरी क्या है वो आपसे पूछेगा इस पैसेज के आधार पे आप ये कोरोलरी का बताइए। कोरोलरी के दो मतलब होते हैं बेटा, कोरोलरी के दो मतलब है। क्या मतलब है? कोई सिचुएशन थी, पहली बात कोई सिचुएशन दी हुई है, कोई स्टेटमेंट दिया हुआ है, कोई फैक्ट दिया हुआ है, और इसी सिचुएशन, स्टेटमेंट और फैक्ट का रिजल्ट है दूसरा कोई सिचुएशन, दूसरी कोई स्टेटमेंट या कोई फैक्ट। याद रखना, एक कोई सिचुएशन दी गई है, एक कोई स्टेटमेंट है, कोई फैक्ट है, उसी का रिजल्ट है कोई दूसरी सिचुएशन, कोई दूसरा स्टेटमेंट या फैक्ट। आप बोलोगे सर कहना क्या चाहते हो? सुनो, इसका कहने का मतलब यह है, समझ लो बेटा, ये ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगर मैं आपको कहता हूं आपको किताब पढ़ने का बहुत ज्यादा शौक था, आपको पढ़ने में बहुत मजा आ रहा था, पढ़ते पढ़ते इतना मजा आया आपने बुक की दुकान खोल दी, बुक शॉप खोल दी। आपको लगा यार मैं पूरे दिन पढ़ता ही रहता हूं, काम धंधा तो कुछ चलेगा नहीं, इससे अच्छा है एक दुकान खोल लेता हूं, पूरे दिन पढ़ता भी रहूंगा, कोई मेरे से कोई किताब विताब लेने के लिए आएगा उसको बेच भी दूंगा, इकोनॉमिक काम भी हो जाएगा और मेरा पर्सनल इंटरेस्ट भी पूरा हो जाएगा। तो आपने बुक शॉप खोल दी, क्यों? आपको बुक पढ़ने का बहुत आनंद, बुक पढ़ने में बहुत मजा आ रहा था ना, बुक्स को पढ़ना आपको बहुत पसंद था। तो इस वाली सिचुएशन, इस वाली सिचुएशन का रिजल्ट है ये। दूसरा एक और एग्जांपल देता हूं, उससे और स्पष्ट होगा। मैं कहूं एक और एग्जांपल ले लो आप, एक और एग्जांपल यह है कि आपका मैथ्स और रीजनिंग बहुत पुअर है, मैथ्स और रीजनिंग आपका पुअर है, ये पुअर है, और आपके एग्जाम में मैथ्स और एग्जाम में आता है maths plus GS plus comprehension okay, plus reasoning, okay. तो अगर आपका मैथ्स पुअर है तो इसका रिजल्ट क्या होगा, आप ये बताओ। क्या जब एग्जाम आप दोगे तो सबसे पहले आप मैथ्स को सॉल्व करोगे, रीजनिंग को सॉल्व करोगे, या सबसे पहले आप जीएस को और कॉम्प्रीहेंशन को सॉल्व करोगे? बताओ, आप ये ही सॉल्व करोगे या आप कोई जीएस और कॉम्प्रीहेंशन पे जाओगे? ठीक है, कॉम्प्रीहेंशन को सॉल्व करोगे तो एक सिचुएशन का रिजल्ट है दूसरा। एक तो मतलब होता है कोरोलरी का ये, दूसरा कोरोलरी का मतलब होता है ऑप्शंस क्या है आपके पास। ऑप्शंस, ऑप्शन सपोज करो आपका पास मोबाइल फोन खराब हो गया, आपका आपका मोबाइल फोन खराब हो गया, खराब हो गया, आपके पास ऑप्शन क्या है बेटा, या तो इसको रिपेयर कराओ या आप न्यू लो। तो कोरोलरी आपसे ऑप्शन भी पूछेगा कि अब हमें क्या करना चाहिए या अब आप क्या कर सकते हो। तो कोरोलरी में आपको दोनों चीजें याद रखनी है कि उस दी गई सिचुएशन, स्टेटमेंट और फैक्ट का रिजल्ट क्या है, या हमारे पास ऑप्शन क्या है उस प्रॉब्लम से निकलने का। दोनों चीज दिमाग में अप्लाई करके चलना है। बाकी जब हम कॉम्प्रिहेंशन सॉल्व करेंगे तब आपको ये चीजें ज्यादा समझ में आएगा। या मैं एक और एग्जांपल देता हूं, जैसे इन दिनों यूपीएससी ने भी पैसेज पूछा है कि अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जितनी भी वार्ताएं हो रही है तो ये कोशिश की जा रही है कि डिजिटल डेटा को ऑक्यूपाई कर लिया जाए, बहुत सारे देशों की इंफॉर्मेशन को वहां से डिराइव किया जाए, और मुख्य रूप से विकसित देश ये इसमें उनका ज्यादा इंटरेस्ट है। तो यूपीएससी ऐसा पैसेज देगा कि डिजिटल डेटा को लेके जो वार्ताएं चल रही है, डिजिटल डेटा को ऑक्यूपाई करने का कंपटीशन चल रहा है और विकसित देश चाहते हैं कि विकासशील देशों से उन डेटा को निकाल ले और बाद में उसका इस्तेमाल अपने आर्थिक हितों में करे। तो स्टेटमेंट क्वेश्चन पूछ लेगा यूपीएससी, तो ऐसी सिचुएशन में भारत को क्या करना चाहिए, या या इस दिए गए पैसेज का कोरोलरी क्या है, वो पूछेगा कोरोलरी क्या है। उसमें एक स्टेटमेंट होगा कि भारत और अन्य विकासशील देशों को अपने डिजिटल डेटा को प्रोटेक्ट करना चाहिए। यस, जबकि पूरा का पूरा पैसेज में तो कहीं नहीं था। तो ये कोरोलरी है कि वो सिचुएशन, स्टेटमेंट और फैक्ट के बेस पे अब हमें ये करना होगा या हमारे पास ये ऑप्शन होंगे। ओके, चले, आया आपको ये बात समझ में? जल्दी से बताइए ये पॉइंट क्लियर हुआ या नहीं? अब बेटा बाकी तो प्रैक्टिस से ही क्लियर होने वाला है, अभी तो बाकी प्रैक्टिस से क्लियर होगा, अभी प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो आते हैं वापस प्रैक्टिस पे। ये मैंने बता दिया, ये आप नोट्स बना लेना, नोट्स बना के मल्टीपल टाइम रिवाइज कर लेना। कोरोलरी क्या है, इंप्लाई क्या है, क्रक्स क्या है, क्रूशियल मैसेज, क्रूशियल मैसेज या मेन आइडिया सब एक ही है, main idea, okay, implication, assumption क्या है और इन्फ्रेंस क्या है, कंक्लूजन क्या है, ये मैंने आपको बता दिया। किसी किताब में आपको नहीं मिलने वाला, पहली बात तो ध्यान रखना। बाजार की कोई भी किताब ले लेना बेटा, अगर कहीं भी आपको इनका मतलब मिल जाए तो बता देना, कोई किताब है ही नहीं। ये पढ़ पढ़ के और बहुत अच्छा रिसर्च करके निकाला गया मटेरियल है। अभी आपको कराते हैं पैसेज, ये लो, आप लोगों को नजर आ रहा है? जल्दी से बता दो बस मुझे, क्या आप लोग देख पा रहे हैं? मुझे बस इतना जवाब दे दो, क्या आप लोगों को ये नजर आ रहा है या नहीं? नजर आ रहा है ना? ओके, देख पा रहे हैं, वेल डन। तो पढ़ो बेटा पैसेज को। पैसेज कहता है, सुनो अभी पैसेज पे चलते हैं। देखो जब भी आप पैसेज पढ़ोगे ना बेटा, एक तो पेन को यूज करना है या पेंसिल आपके पास जो भी होगा, पेन या पेंसिल को आपको इस्तेमाल करना है, क्योंकि आपको कुछ कुछ चीजें अंडरलाइन करके चलनी होगी। ओके, तो पैसेज कहता है विश्व की जनसंख्या 1990 में 1.6 अरब के लगभग थी, 1990 में 1.6 अरब के आसपास थी। चलो बहुत बढ़िया। और आज ये 7.2 के अरब के लगभग है और बढ़ रही है, तो ये प्रेजेंट में हो गई, आज है ये, ये आज की पॉपुलेशन है आपकी। ओके, कहता है कि जनसंख्या वृद्धि पर किए गए हाल के आकलनों से यह पूर्व अनुमान होता है, यानी कि इस जो हमने जनसंख्या वृद्धि पे जितने भी हमने अध्ययन किए उससे हमने आकलनों से, एस्टिमेशन से हमने पूर्व अनुमान लगाया है कि विश्व की जनसंख्या 2050 में, 2050 में कितनी हो जाएगी? 9.6 अरब हो जाएगी। बहुत बढ़िया। और 2100 में ये 10.9 अरब हो जाएगी। तो इसने बहुत सारा डेटा और फैक्ट दे दिया। 1990 में ये है, आज वो है, 2050 में इतनी हो जाएगी और 2100 में इतनी हो जाएगी।
कहता है कि यूरोप और यूरोप और उत्तरी अमेरिका के अदृश्य, जहां केवल अदृश्य मतलब आसमान, जहां केवल 3 से 4% की जनसंख्या ही कृषि में लगी हुई है। कहता है यूरोप और उत्तरी अमेरिका, यहां तो केवल 3% से लेके 4% पॉपुलेशन ही किसमें लगी हुई है? कृषि में लगी हुई है। भारत की 47% जनसंख्या कृषि पर है, जबकि भारत में कितने परसेंट है? 47%। यूरोप अमेरिका की कितनी है? ओनली 3 से 4%, भारत में 47। कहता है कि यदि, यदि भारत सेवा क्षेत्र में लगातार प्रगति करता रहे, हमारा सर्विस सेक्टर तेजी से बढ़ता रहे और विनिर्माण क्षेत्र भी, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, कहता है सर्विस सेक्टर और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर तेजी से बढ़ते रहे, तो भी यह संभावना की जाती है कि 2030 के आसपास, 2030 के आसपास जब भारत चीन से आगे निकलकर विश्व का सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला देश होगा, यानी कि 2030 में हम सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश हो जाएंगे। ये कहना चाहता है सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश हो जाएगा भारत। भारत की लगभग 42% जनसंख्या प्रधान रूप से कृषि पर रहेगी, तभी भी कहता है तब भी हमारी 42% जो पॉपुलेशन है किस पे रहेगी? कृषि पर डिपेंडेंट रहेगी। देखो बहुत सारा फैक्ट दे दिया, बहुत सारा इसमें स्टेटमेंट दे दिया, आपने एनालिसिस भी कर लिया, सभी को समझ में आ गया पूरा पैसेज? जल्दी से बताओ, पढ़ लिया सभी ने? सबने पढ़ लिया? वापस से एक बार, वापस से एक बार देखो पैसेज में क्या कह रहा है, इन्फरेंस, वो आपसे इन्फरेंस निकाला जा सकता है। फटाफट पेज पलट के आओ और देखो इन्फरेंस का मतलब मैंने आपको क्या लिखवाया था। इन्फरेंस में मैंने लिखाया था ये पूरा पैसेज पढ़ना है, पढ़ने के बाद हो सकता है कि आपको अपना ओपिनियन, अपना जजमेंट देने के लिए एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन या प्रायर आपका पूर्व ज्ञान या पूर्व अनुभव का आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हो। जल्दी से बताओ, जल्दी से जवाब दीजिए मुझे। पढ़ लिया ना? क्वेश्चन, क्वेश्चन दिखाता हूं अभी मैं आपको। क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन दिखा देते हैं।
उपर्युक्त परिच्छेद से निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक तार्किक तर्कसंगत निष्कर्ष, भूल जाओ, हमें उसने इंग्लिश में पूछा है, इन्फरेंस निकाला जा सकता है। क्या इन्फरेंस निकाल सकते हो उस पूरे पैसेज को पढ़ के? कहता है कृषि क्षेत्र की समृद्धता भारत के लिए क्रिटिकल महत्व की है। भारतीय अर्थव्यवस्था प्रमुख रूप से इसकी कृषि पर निर्भर करती है। फिर कहता है भारत को अपनी तेजी से बढ़ती जनसंख्या को नियंत्रित करने के लिए कठोर उपाय अपनाने चाहिए। उसके बाद भारत के कृषि समुदायों को अपनी आर्थिक दशाओं में सुधार लाने के लिए अन्य व्यवसायों को अपना लेना चाहिए। अब बताओ, ये तो सब कुछ ऐसा दिया, पैसेज में तो डायरेक्टली कहीं नहीं लिखा। जो बच्चे ये सोचते हैं ना पैसेज को पढ़ के और पैसेज में आपको सेम लाइन मिल जाएगी, नहीं मिलेगी बेटा, इन्फरेंस है, डायरेक्टली है ही नहीं, इनडायरेक्टली ही ड्राइव करना है आपको। जवाब दो मुझे, क्या इसका उत्तर होगा? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। आप बोलोगे सर कैसे? मैक्सिमम बच्चे ए ही जवाब दे रहे हैं, वेल डन। मैक्सिमम बच्चे ए जवाब दे रहे हैं, कुछ बच्चे डी जवाब दे रहे हैं, कुछ बी भी जवाब दे रहे हैं। ए इसका उत्तर होगा। देखो क्या कहना चाहता है, इस पैसेज को पढ़ो बेटा। उसने एक तो पॉपुलेशन बता दी 1990 में इतनी थी, आज इतनी है, 30 में 50 में इतनी हो जाएगी, 2100 में इतनी हो जाएगी। ओके, पॉपुलेशन लगातार बढ़ती जा रही है। कहता है यूरोप और अमेरिका में बात करें तो वहां की सिर्फ तीन तीन से चार परसेंट पॉपुलेशन एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है। ओके, जबकि भारत में 47% पॉपुलेशन एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है। और कहता है कि 2030 में जब हम दुनिया के सबसे ज्यादा पॉपुलेशन वाले देश बन जाएंगे ना, तब भी हमारे लिए 42% पॉपुलेशन तब भी हमारी एग्रीकल्चर में ही होगी। यानी कि एग्री यानी कि ऑलमोस्ट 42% 50% के आसपास मान के चलो बेटा। तो जब हमारी ऑलमोस्ट 50%, 40-50% पॉपुलेशन किसी एक सेक्टर में इन्वॉल्व है, तो क्या वो सेक्टर हमारे लिए महत्व का नहीं है? अगर किसी सेक्टर में देश की 40 से 50% पॉपुलेशन इन्वॉल्व है तो क्या हमारे लिए महत्व का नहीं है? है। तो वही तो कह रहा है, ये कहता है कृषि क्षेत्र की जो वृद्धि है वो भारत के लिए क्रांतिक महत्व की है। कृषि में अच्छा होगा तो पॉपुलेशन जो 40-50% उस पर डिपेंडेंट है वो भी अच्छा करेगी, उसका उसकी भी लाइफ बेटर होगी।
ठीक है, अभी सेकंड स्टेटमेंट क्यों गलत है? कहता है भारतीय अर्थव्यवस्था प्रमुख रूप से कृषि पर निर्भर है। देखो अर्थव्यवस्था अलग चीज है, जनसंख्या अलग चीज है, समझ रहे हो इस चीज का? अर्थव्यवस्था में हम ये देखेंगे हमारा सर्विस सेक्टर से कितना आ रहा है, हमारा मैन्युफैक्चरिंग से कितना आ रहा है, या हमारा प्राइमरी से कितना आ रहा है, सेकेंडरी से कितना आ रहा है और टर्शरी से कितना आ रहा है। अर्थव्यवस्था के बारे में आप यहां से कोई डिसीजन नहीं निकाल सकते। कहता है यदि भारत का सेवा क्षेत्र लगातार प्रगति करता रहे, विनिर्माण भी तेजी से बढ़ता रहे, तो भी संभावना है कि हमारी 42% पॉपुलेशन कृषि पर निर्भर है। तो ये वाला तो आप कैसे निकालोगे इसको कि भारत की अर्थव्यवस्था, ये तो जीडीपी वाली बात हो गई ना आपकी, वो तो कहीं उसने पॉपुलेशन को बोला, हो सकता है आपकी 50% पॉपुलेशन डिपेंडेंट है, 50%, लेकिन उस सेक्टर की ग्रोथ रेट सिर्फ 3% ही है, या उस सेक्टर का आपकी एग्रीकल्चर में, या ये मान के चलो उस सेक्टर का आपकी एग्रीकल्चर में 10% ही योगदान है, बाकी 90% किसी और का हो, तो सेकंड वाला तो है ही नहीं। भारत को अपनी जनसंख्या को नियंत्रित करने के लिए कठोर उपाय करने चाहिए, नहीं, वो तो सीधा ही ये कहना चाह रहा है आप एग्रीकल्चर को फोकस करो, उधर अच्छा करोगे तो आपकी पॉपुलेशन की समृद्धि ऑटोमेटिकली आ जाएगी। फिर डी कहता है भारत के कृषि समुदायों को अपनी आर्थिक दशाओं में सुधार लाने के लिए दूसरे अपनाए उपाय, उपाय अपना लेना चाहिए। क्या बात कर रहे हो, कहां असली चीज तो यही है, डी में जाके कहां उलझ गए आप, व्यवसाय चेंज कर लेंगे। अभी आया समझ में आपको, पैसेज पूरा का पूरा समझ में आ गया। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट पैसेज देखो, सेकंड पैसेज है। सेकंड पैसेज कहता है खाद्य जात बीमारियां, है ना, खाद्य से है ना, फूड, फूड से जो आपकी बीमारियां आ रही है, उत्पन्न करने वाले बहुत से रोगाणुओं, बहुत सारे जो पैथोजेंस है उनके विषय में जानकारी नहीं है। यानी कि जो खाद्य से, खाद्य से उत्पन्न, फूड से रिलेटेड जो बीमारियां है जो उत्पन्न होती है, जिन रोगाणुओं से उत्पन्न हो रही है वो हमें नहीं पता, ज्यादा जानकारी नहीं है वो कौन कौन से है। कहता है खाद्य संक्रमण, यानी कि फूड का जो आपका कंटेमिनेशन है, जो उसका संक्रमण है, फूड जो आपका फूड बेस्ड जो आपकी बीमारियां है, वो फूड कहां से, कहीं से भी इंफेक्ट हो सकता है, खेत से लेकर थाली तक। यानी कि खेत, किसान का खेत जहां पे वो उपजाया जा रहा है और वहां से आपकी प्लेट तक आने का एक लंबी चेन है बेटा, है ना। किसान काटेगा, वहां से मंडी, मंडी से फिर ये आपके एपीएमसी में गया, बाजारों में आया, बाजारों से आपके और ठेले वाले पे आया, ठेले वाले से भी चार ठेले वालों से होके आपके पास आया, उसके बाद आपके घर में भी आप उसको बना रहे हो। घर में बनाते टाइम आपने क्या सावधानियां, क्या स्वच्छता रखी, किसी को नहीं पता। कहता है ये फार्म से प्लेट के बीच में कहीं से भी आ सकती है, तो खेत से लेके थाली तक किसी भी चरण में हो सकता है। चूंकि खाद्य विषाक्तीकरण की अनेक घटनाएं, जो फूड का जो टॉक्सिक जो टॉक्सिक फूड है उसकी जितनी भी घटनाएं, अनेक घटनाएं अनरिपोर्टेड है, अप्रतिवेदित रह जाती है, रिपोर्ट ही नहीं कर रहा वो, है ना, अनरिपोर्टेड है, पता ही नहीं हमें। ओके, वैश्विक खाद्य जात बीमारियों का सही प्रसार अज्ञात है। ग्लोबल रूप से जो फूड बेस्ड आपकी जो डिजीज है उसका सही प्रसार हमें नहीं पता, अज्ञात है। वो कहां तक फैली, कितनी फैली, वी डोंट नो. ओके, चलो, कुछ वायरस आ गए हैं ना, कुछ वायरस आ जाते हैं ना, होते हैं, उनका काम ही ये होता है। मैंने बताया था कुछ लोगों का काम ही है दूसरों के पैरों में लकड़ी मार के पीछे गिराने का, अपने जीवन में तो कुछ करना नहीं है। अंतरराष्ट्रीय पर्यवेक्षण में सुधार के कारण, इंटरनेशनल रूप से हमने जो मॉनिटरिंग की है उसके कारण जन जागरूकता में बढ़ोतरी हो गई है। ओके, लेकिन फिर भी खाद्य उत्पादन में तीव्र वैश्वीकरण से खाद्य को नियंत्रित करना और उसको अनुरेखित करना कठिनतर होने के कारण उपभोक्ता की भेद्यता बढ़ गई है। कह रहे जागरूकता तो बढ़ी है, लेकिन क्या कह रहा है, खाद्य उत्पादन में तीव्र वैश्वीकरण हो गया। अभी चाइना का प्रोडक्ट इंडिया में, इंडिया का प्रोडक्ट ईरान में, ईरान का प्रोडक्ट अमेरिका में, अरब का product South America, North America में, अभी इतना ज्यादा फूड ग्लोबलाइज हो गया ना, मुश्किल है बेटा, समझ गए ना। पहले तो प्रॉब्लम यही थी कि फार्म से लेके प्लेट, अभी वो ये फार्म आपका हो सकता है आपका लोकल हो, स्टेट लेवल पे, नेशनल लेवल पे कहीं हो, हो सकता है अभी तो ये फार्म इंटरनेशनल लेवल पे भी कहीं भी हो सकता है। फूड ग्लोबलाइज हो गया, ग्लोबलाइजेशन हो गया। तो तीव्र वैश्वीकरण से खाद्य को नियंत्रित करना और उसको अनुरेखित करना कठिन हो जाने के कारण अभी उपभोक्ता की बेध्यता, यानी कि उपभोक्ता खाद्य जनित बीमारियों से और भी ज्यादा वल्नरेबल हो गया है।
और डब्ल्यू एच ओ के एक अधिकारी का कहना है कि विश्व हमारी प्लेट पर है। अभी हमारी जो प्लेट है ना, उस पे पूरी दुनिया है। आप चाउमीन खा रहे हो, पता चला आपका south south east Asian food है। आप पिज्जा खा रहे हो, पता चला वो इटली से आ रहा है, है ना। उसके बाद आप बहुत सारी सॉसेज खा रहे हो, पता चला वो इंग्लैंड के मतलब वहां से बनी हुई है। उसके बाद आप कोई और प्रोडक्ट खा रहे हो, पता चला वो सऊदी अरब से आ रहा है। तो पूरी दुनिया आपकी प्लेट पर आ गई, पूरी दुनिया प्लेट पर आ गई, तो आप और भी ज्यादा वल्नरेबल हो गए। ओके, समझ में आया आपको ये पैसेज? अब ये बताओ, इस पैसेज को पढ़ने में आपको कोई तकलीफ हुई? इसमें ऐसा कुछ लिखा है जो आप जानते नहीं जानते या आप जान नहीं सकते? कितना आसान पैसेज है ये। अभी इसका उत्तर जानने की कोशिश करते हैं। कहता है निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक तार्किक कोरोलरी है? ये लो कोरोलरी, कोरोलरी का मतलब बताओ अभी। कोरोलरी मतलब बताया था ना मैंने आपको, खाद्य के विकल्प अधिक होने के कारण जोखिम अधिक होते हैं। समस्त खाद्य जात बीमारियों का उद्गम खाद्य प्रसंस्करण है। हम केवल स्थानीय उत्पादित खाद्य पर निर्भर रहना चाहिए। खाद्य उत्पादन में वैश्वीकरण में कटौती करना चाहिए। बताओ क्या आपको उत्तर लगता है? वेल डन, ज्यादातर बच्चे ए जवाब दे रहे हैं, ए ए ए ए, ठीक है, क्या बात है, एक तरफा ए, आप इतने होशियार हो गए, बहुत बढ़िया। देखो कोरोलरी और इंप्लीकेशन के बारे में आपको एक चीज और बता देता हूं। एक होता है इंप्लीकेशन जो मैंने आपको बताया था, इंप्लीकेशन, इंप्लीकेशन में भी हम कॉज, इफेक्ट और फिर सॉल्यूशन की बात करते हैं, क्या सॉल्यूशन है। लेकिन इंप्लीकेशन फ्यूचर ओरिएंटेड है, और जो कोरोलरी है, कोरोलरी में भी हम कॉज की, इफेक्ट की, और हो सकता है आपसे सॉल्यूशन पूछ ले, वो आपसे वो भी सॉल्यूशन पूछ ले, लेकिन ये ज्यादा प्रेजेंट ओरिएंटेड होता है।
ठीक है, तो ये कहता है कि कोरोलरी क्या है। देखो उसने क्या बोला बेटा, फूड बहुत ज्यादा क्या हो गया, डाइवर्सिफाइड हो गया, ग्लोबलाइजेशन हो गया फूड का भी। अमेरिका, दुनिया के सारे देश, अमेरिका, चाइना, यूरोप, अफ्रीका के देश, हम सब आपस में जुड़ गए, पूरा विश्व हमारी प्लेट पे आ गया। और वैसे ही हमें पता था, उसने क्या बोला, वो साफ बोल रहा था हमें ज्यादा जानकारी नहीं है रोगाणुओं के विषय में, और ऑलरेडी अगर हम सिर्फ लोकल फूड पे होते तो चांसेस कम होते, अभी तो पूरा बढ़ गया है, पूरा बढ़ गया है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि लोकल फूड है तो नहीं होगी बीमारी। उसने बोला चाहे लोकल हो चाहे यूनिवर्सल हो, वो तो पैथोजेंस है। अभी क्योंकि वैश्वीकरण हो गया तो ज्यादा संभावनाएं बढ़ गई। वैश्वीकरण होने से क्या हो गया, ज्यादा फूड ऑप्शन आ गए आपके पास। कह रहा है ना पूरी दुनिया हमारी प्लेट पे आ गई। तो ये कह रहा है खाद्य के विकल्प जितने ज्यादा बढ़ते जाएंगे जोखिम अधिक होते जाते हैं। सेकंड, अगर आप बोलो कि खाद्य प्रसंस्करण पूरे पैसेज में कहीं कहां बोला इसने, खाद्यजात बीमारियों का उद्गम खाद्य प्रसंस्करण, फूड प्रोसेसिंग से खाद्यजात बीमारियां हो रही है, कहीं भी नहीं है। कहता है हमें केवल, वैसे भी एक्सट्रीम स्टेटमेंट आ गया, हमें केवल स्थानीय उत्पाद पर निर्भर रहना चाहिए। तो उसने कौन सा बोल दिया कि स्थानीय उत्पाद सेफ है? उसने बोला कहीं पे कि उस स्थान, स्थानीय उत्पाद सेफ है? बोला है क्या कहीं पैसेज में? कहीं भी नहीं बोला। तो स्थानीय उत्पाद पे आप कैसे डिपेंड रहोगे? और ये तो लॉजिकल है, खाद्य उत्पादन में वैश्वीकरण में कटौती लानी चाहिए। ग्लोबलाइजेशन बुरी चीज नहीं है, बस वो ये कहना चाहता है कि हां जितना ऑप्शन बढ़ेगा उतना रिस्क बढ़ जाएगा आपका। ओके, वेल डन, बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही बढ़िया। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट चलते हैं अभी। नेक्स्ट देखो बेटा, नेक्स्ट पैसेज है। देखो कॉम्प्रीहेंशन में ये बोलता हूं, जो भी आप प्रैक्टिस कर रहे हो ना, प्रैक्टिस कर रहे हो बेटा, वो तीन बार प्रैक्टिस करना, तीन बार प्रैक्टिस करना, तीन बार। अगर एक पैसेज पढ़ा है कम से कम एक बार और पढ़ना, और अगर मौका मिल जाए तो तीसरी बार और पढ़ना। जैसे आप दूसरी और तीसरी बार पढ़ोगे आपका जो सोचने समझने की क्षमता और ज्यादा विकसित होगी।
तो कॉम्प्रिहेंशन के जो भी पैसेज आप जहां से भी लगा रहे हो, कम से कम दो से तीन बार उनका रिवीजन करना है आपको, ताकि और ज्यादा आप तसल्ली से सोच पाए। सेकंड टाइम पढ़ोगे और ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा, थर्ड टाइम पढ़ोगे और भी अच्छे से समझ में आएगा, आ, आपकी रीडिंग स्किल इंप्रूव होगी। अभी कहता है पैसेज नंबर तीन है, मैं वैज्ञानिक हूं, अच्छी बात है, मेरा सौभाग्य है कि मैं इस प्रकार का व्यक्ति हूं जो विज्ञान के साधनों का उपयोग करके प्रकृति को समझ सकता है। कहता है मैं वैज्ञानिक हूं तो मैं विज्ञान के जरिए, विज्ञान के टूल का इस्तेमाल करके नेचर को समझ सकता हूं। बहुत ही बढ़िया बात है, वैज्ञानिक है। लेकिन कहता है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, लेकिन यह भी स्पष्ट है कि कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न सचमुच ऐसे हैं जिनका उत्तर विज्ञान नहीं दे सकता। ये लोग, विज्ञान की भी लिमिटेशन है, जैसे कि कुछ भी न होने के स्थान पर कुछ क्यों है, जहां कुछ नहीं हो सकता था, जहां कुछ नहीं होना चाहिए था वहां कुछ क्यों हो गया, या हम यहां क्यों है, हम क्यों हैं यहां, क्या कर रहे हैं। उन दायरों में मैंने पाया कि आस्था इसके उत्तरों के लिए बेहतर मार्ग उपलब्ध कराती है। अगर ऐसे प्रश्नों का जवाब चाहिए तो आस्था से मिलेगा, है ना। मैं इसको विषम रूप से काल दोष युक्त पाता हूं कि आज की संस्कृति में एक व्यापक धारणा प्रतीत होती है कि वैज्ञानिक और आध्यात्मिक विचार असंगत है। विज्ञान और आध्यात्मिक विचार एक दूसरे के साथ संगत नहीं है। लोग बाग उसको असंगत मान के चल रहे हैं, नहीं, साइंस अलग है और अध्यात्म अलग है। ये कह रहा है मैं इसको काल दोष युक्त पाता हूं कि यह समय का दोष है कि लोग बाग ऐसा सोच रहे हैं कि विज्ञान और अध्यात्म एक दूसरे से अलग है। पैसे समझ में आया? ओके, समझ आ गया। इन्फरेंस कहता है, इन्फ्रेंस डायरेक्टली नहीं मिलने वाला। इन्फ्रेंस आने का मतलब आपको डायरेक्टली नहीं मिलेगा, ये तो बात मान के चलना, आपको कुछ भी डायरेक्टली नहीं मिलने वाला पैसे से, इनडायरेक्टली आपको खोज के लाना पड़ेगा। कहता है यह विज्ञान ने होकर आस्था है जो अंततः मानव जाति की सभी समस्याओं को सुलझा देगी। विज्ञान और आस्था आपस में संपूरक हो सकते हैं यदि उनके समुचित दायरों को समझ लिया जाए। <clears throat> कुछ ऐसे अत्यंत मूलभूत प्रश्न है जिनका उत्तर विज्ञान अथवा आस्था किसी से भी नहीं मिलेगा। ओके, आज की संस्कृति में वैज्ञानिक विचारों को आध्यात्मिक विचारों की तुलना में अधिक महत्व दिया जा रहा है।
जवाब दो एक एक ऑप्शन को, जो गलत होगा ना मैं विद लॉजिक काट के दिखाऊंगा आपको, क्योंकि मैं आपके अंदर लॉजिक डेवलप करना चाह रहा हूं। बताओ मुझे इसका जवाब दो। आ, ज्यादातर बच्चे बोल रहे हैं बी बी बी, बहुत बढ़िया, B is right, B is right, well done. एक डी वाले भी आ गए, चलो डी वाले को भी देखेंगे, है ना, डी वाले भी एक्सप्लेन करेंगे, ये भी एक्सप्लेन करेंगे, ये भी, ये भी, सब एक्सप्लेन करेंगे। ओके ठीक है, चलो बात करते हैं। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी। आप बोलोगे कैसे? देखो क्या कह रहा है बेटा, इसने बोला मैं वैज्ञानिक हूं और मैं विज्ञान के जरिए मेरे पास उतने सारे साधन हैं कि मैं प्रकृति को समझ सकता हूं, लेकिन इसने कहीं भी ये नहीं बोला कि मैं पूर्ण रूप से प्रकृति को, कि मैं पूर्ण रूप से सिर्फ विज्ञान से प्रकृति को समझ सकता हूं, सिर्फ विज्ञान से, यानी कि विज्ञान को वो अपर्याप्त देख रहा है, कुछ चीजों का जवाब विज्ञान के पास नहीं है। जैसे वो कहता है कोई चीज जहां नहीं होनी चाहिए थी वहां क्यों है, हम यहां क्या कर रहे हैं, क्यों आए, कैसे आए, नहीं कह रहे इन प्रश्नों का जवाब है आस्था के पास, अध्यात्म के पास। कह रहा लेकिन आज का दौर ऐसा हो गया है कि एक ऐसे दौर में जी रहे हैं, वो कहता है काल दोष युक्त है, ये समय का दोष है कि लोग बाग विज्ञान और आस्था को अलग मान रहे हैं। वो तो खुद बोल रहा है कि विज्ञान और आस्था या अध्यात्म को अलग मत मानो। वो कहना चाहता है कि विज्ञान और आस्था को अलग मत मानो, अगर आप मानते हैं तो ये काल दोष युक्त है, ये सही नहीं है, ये चीज समय आते हुए हमें समझ में आ जाएगा। इसका मतलब वो क्या कहना चाहता है, विज्ञान और आस्था एक दूसरे के संगति है। देखना तो शुरू करो एक बार। यह विज्ञान ने होकर आस्था है जो अंततः मानव की सभी एक्सट्रीम स्टेटमेंट बोल रहा है कि एट लास्ट, एट लास्ट मानव की सारी समस्याओं का समाधान आस्था करेगी। ये तो बोलना ही नहीं चाहता वो, वो तो कहना ही ये चाहता था विज्ञान और आस्था को अलग अलग मत देखो, कुछ चीजों का जवाब विज्ञान में है तो कुछ चीजों का आस्था में है।
सी पे आते हैं, कुछ मूलभूत प्रश्न ऐसे हैं जिनका उत्तर विज्ञान और आस्था किसी में नहीं है। ऐसा कहीं भी पूरे पैसेज में आप डिराइव नहीं कर रहे। उसने बोला जो विज्ञान से नहीं होता उसका जवाब आस्था देगी। तो उसने ये कहीं नहीं बोला कि विज्ञान और आस्था के प्रत-, के अलावा भी ऐसे बहुत सारे प्रश्न हो जाएंगे जिसका जवाब ना विज्ञान में होगा ना आस्था में होगा। उसने बोला जिनका जवाब विज्ञान में नहीं उनका आस्था में है, जो विज्ञान से बच गई उनका जवाब आस्था देगी। तो ये तो गलत हो गया, ये तो कह रहा ना आस्था दे पाएगी ना विज्ञान दे पाएगा, कुछ और ही देगा। कौन देगा, ये तो है ही नहीं पैसेज में। फिर कहता है डी, आज की संस्कृति में वैज्ञानिक विचारों को आध्यात्मिक विचारों की तुलना में अधिक महत्व दिया। वो अधिक की बात नहीं कर रहा, उसने बोला कि आज हम एक ऐसी पीढ़ी में जी रहे हैं कि हम विज्ञान और आस्था को एक दूसरे के विपरीत पा रहे हैं, कि विज्ञान इधर है और आस्था इधर है। उसने कहीं भी नहीं बोला कि विज्ञान आस्था से ऊपर है। तो डी कहां से आया? वो तो कहना चाहता है कि ये एक दूसरे के पूरक के रूप में देखो भाई, मैं वैज्ञानिक हूं, मैं भी ये बात बोल रहा हूं। आया आपको समझ में ये? देखो, जब तक मैं सिर्फ बी लगा के आगे चला जाऊं, मेरा उद्देश्य है कि अगर आपको समझाऊं तो मैं ये भी बताऊं कि ए मैंने गलत क्यों काटा, मैंने सी गलत क्यों काटा और मैंने डी गलत क्यों काटा। जब तक इन गलत को भी एक्सप्लेन नहीं करूंगा तब तक आपके सोचने समझने की क्षमता विकसित नहीं होगी। ठीक है, क्या गजब पैसेज है, पढ़ो एक और। पैसेज नंबर 4 कहता है यद्यपि मैंने बहुत सी पुरानी परंपराओं और प्रथाओं को त्याग दिया है। देखो जस्ट लाइक मैं कहता हूं मैथ से भी एक्यूरेट आपके आंसर। मैथ्स में तो क्या है बेटा, आपने ratio पढ़ा है ना, आपने परसेंटेज पढ़ा, इस ratio पे 1000 सवाल बन सकते हैं, 10,000 सवाल बन सकते हैं। आपने परसेंटेज पढ़ा, और अगर आपका मैथमेटिकल बैकग्राउंड नहीं है ना बेटा, तो आप ratio, परसेंटेज, मिक्सचर, एलिगेशन इनमें उलझते ही रह जाओगे। क्योंकि हमारी बेसिक आदत क्या होती है, हम एग्जाम्पल्स के जरिए सीख रहे हैं। 4 क्वेश्चन कर लिए, ठीक है, वही उसने यूपीएससी ने थोड़ा सा ट्रिकी लैंग्वेज यूज किया, आपके दिमाग के ऊपर से उड़ जाएगा। अरे भाई मैंने तो जिस तरह से सीखा था वैसा है ही नहीं, इधर नहीं है। इधर प्रैक्टिस करोगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे। मैथ्स भी करो, रीजनिंग भी करो, करना सब कुछ है बेटा, याद रखना। मैथ्स भी करना है, रीजनिंग भी करना है, कॉम्प्रिहेंशन भी करना है। बस हमें अपनी कुछ ऐसी स्ट्रेंथ डेवलप कर लेनी है कि अगर इधर हम थोड़े कमजोर है तो ये हमें हेल्प कर दे, इधर हम थोड़े कमजोर हुए तो ये हेल्प कर दे। किसी भी चीज को छोड़ने का विकल्प आपके पास नहीं है।
ये बात ध्यान रखना, छोड़ने का विकल्प आपके पास नहीं है। कॉम्प्रिहेंशन को अभी क्यों पास नहीं कर रहा हिंदी मीडियम से बच्चा पीटी? कम से कम 60 से 70% बच्चा तो CSAT में ही फेल हो जा रहा है। आपको पता है, पूछना अपने बहुत सारे फ्रेंड से पूछना जिनका जीएस का भी अच्छा स्कोर था फिर भी पीटी फेल कर गए, CSAT कारण था। कारण यह था कॉम्प्रिहेंशन को तो सोचा कि कॉम्प्रिहेंशन पढ़ लेते आ जाएगा, एग्जाम में कर देंगे नहीं आएगा। ये इतना ट्रिकी, इतना अच्छी लैंग्वेज, इसको समझने के लिए आपकी एक हैबिट डेवलप होनी चाहिए। आपके अंदर कॉम्प्रिहेंशन को रीड करने की, कॉम्प्रिहेंड करने की स्किल डेवलप करानी है। तो ये किया नहीं और इस पे कभी आपकी एक्सपर्टाइज आई नहीं, इस पे आपकी एक्सपर्टाइज आई नहीं कभी, तो कहीं कहीं के भी नहीं रहे। 20 क्वेश्चन भी नहीं होते, 22 क्वेश्चन, 23 क्वेश्चन, 24, 25 तक ढेर हो जाते हैं, 27 क्वेश्चन भी नहीं हो रहे हमारे पास। इसको क्योंकि हमने हथियार नहीं बनाया, कोई भी नहीं बना रहा। ये ये मैंने अपने हाथों में जिम्मेदारी ली है इस बार, और मैं पक्का कह रहा हूं इस बार ये CSAT में ना आपका एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस होने वाला है, पर प्रैक्टिस करना होगा। मेरे पास भी कोई जादू की छड़ी नहीं है, मेरे पास कोई ऐसा टॉनिक नहीं है कि आप बच्चों आओगे मैंने गिलास में घोला और आपको पिला दिया कि लो हो गया भाई कॉम्प्रिहेंशन। पर मैं आपको इतना जरूर भरोसा दिलाता हूं, 2 घंटे का पेपर होता है, आपने 1 घंटा अगर अच्छे से आपने कॉम्प्रिहेंशन को दे दिया तो ये आपको 18-19 क्वेश्चन देके जाएगा बेटा, और एक्यूरेट देके जाएगा कट पिटा के। आप हो सकता है 22-23 करो, 2-3 गलत हो जाएंगे, मैं ये नहीं कह रहा आप 100% सेफ हो जाओगे, लेकिन अगर आपने, मैं तो कहता हूं अगर आपने 18 क्वेश्चन भी कर लिए तो आपको यार 10 ही क्वेश्चन तो करने हैं, बाकी से बाकी 1 घंटे में मैथ से और रीजनिंग से 10 क्वेश्चन नहीं कर पाओगे क्या? हो जाएगा। पर कॉम्प्रिहेंशन को इग्नोर करोगे तो CSAT जाएगा, पक्का जाएगा, मैं पहले ही बता रहा हूं। कॉम्प्रिहेंशन इग्नोर करते ही CSAT में गड़बड़ हो जाएगी, सारे नहीं जाओगे, 70-80% भी गए तो आपको तो साल गया ना बेटा। कितना ही पढ़ा लूं मैं आपको ज्योग्राफी में, कितना ही पढ़ा लूं आपको एनवायरमेंट, कोई टीचर कितना ही पढ़ा ले आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, CSAT है, ले जाएगा।
तो सीरियसली प्रैक्टिस करो। परिच्छेद चार आया हमारा। यद्यपि मैंने बहुत सी पुरानी परंपराओं और प्रथाओं को त्याग दिया है और मैं उत्सुक हूं कि भारतीय स्वतः उन सभी बेड़ियों को उतार फेंके जो उसे बांधती है, चलो, या रोकती है और लोगों को विभाजित करती है, लोगों के बीच में विभाजन करती है और उनमें से अधिक संख्या लोगों का दमन भी करती है। किसकी बात कर रहा है ये? पुरानी कुछ परंपराएं और प्रथाएं। कहता है मैं उन बहुत सारी पुरानी परंपराओं प्रथाओं को त्याग दिया है यद्यपि मैंने, और मैं उत्सुक हूं कि भारत खुद भी उन सभी बेड़ियों को उतार फेंके जो भारत को बांधती है, रोकती है, भारत के लोगों को विभाजित करती है और अधिसंख्य लोगों का दमन करती है और आपके शरीर और आत्मा के स्वतंत्र विकास को रोकती है। कौन रोक रही है? बहुत सारी पुरानी परंपराएं, परंपराएं कौन? प्रथाएं। यद्यपि मैं ये सब चाहता हूं, कह रहा है हालांकि मैं चाहता हूं उन सारी परंपराओं को, प्रथाओं को त्याग दूं जो भारत को आगे बढ़ने से रोक रही है, भारत के विकास को रोकती है, भारत के लोगों को बांट देती है, लोगों का भौतिक, शारीरिक और आत्मिक विकास को रोकती है। यद्यपि मैं ये सब चाहता हूं, क्या ये सब कि उतार फेंक दूं इनको, फिर भी अपने आप को अतीत से पूरी तरीके से काटना नहीं चाहता। कहता है फिर भी मैं अपने अतीत, अपने पास्ट से अपने आप को पूर्णतः काटना नहीं चाहता। क्यों? मुझे अपनी महान विरासत पर गर्व है। कहता है नहीं, हमारी विरासत ऐसी है जिसमें बहुत सारी चीजें ऐसी है जो गर्व करने लायक है कि हाँ हम भारतीय है, जो हमारी रही है और है है भी, और मैं सचेत हूं कि मैं भी हम सभी की तरह उस अटूट श्रृंखला की कड़ी है जो इतिहास के उषा काल के भारत के अविस्मरणीय अतीत से संबद्ध है। यानी कि हमारे इतिहास में गर्व करने लायक भी बहुत सारी चीजें हैं, पूर्णतः उखाड़ के नहीं फेंक सकता, लेकिन उन चीजों को जरूर उखाड़ के फेंकना चाहता हूं जो ऐसी परंपराएं, ऐसी प्रथाएं जो आपको आगे बढ़ने से रोकती है, लोगों को विभाजित करती है, उनका दमन करती है। लेखक चाहता है, क्या चाहता है? कि भारत को अतीत के बंधनों से मुक्त करना चाहता है। मतलब अतीत से क्यों मुक्त करना चाहता है? क्योंकि वह भूतकाल के औचित्य को समझ नहीं पा रहा, उसको समझ ही नहीं आ रहा भूतकाल में क्या हुआ, क्यों हम उसको फॉलो करें। ऐसा कुछ नहीं है जिसपे गर्व किया जाए। कहता है भारत के पास ऐसा कुछ भी नहीं है जिसपे गर्व करे। कहता है उसकी भारत के इतिहास में रुचि नहीं है, इसलिए बोलता है कि उतार के फेंक दो उन सबको, या उसके भौतिक और आध्यात्मिक विकास को रोकते हैं। बताओ, जवाब दो। डी जवाब दे रहे हैं ज्यादातर बच्चे, डी बोल रहे हैं। तो आप खुद ही बताओ, वह भूतकाल के औचित्य को समझ नहीं पा रहा। अरे उसने तो साफ किया है कि बहुत सारी चीजें गलत है, लेकिन फिर भी मैं अपने आप को मुक्त नहीं कर सकता क्योंकि बहुत सारी चीजें गर्व के लायक है। तो इसमें क्या करा है, वो भूतकाल को समझ ही नहीं पा रहा, गलत है। वो तो समझता है भाई, बहुत अच्छे से समझता है। वो भूतकाल की बुरी चीज को, पुरानी और खराब प्रथाओं और परंपराओं को भी जानता है और गर्व करने लायक चीजों को भी जान रहा है। तो भूतकाल के औचित्य को समझ नहीं पा रहा, गलत है। फिर कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है जिसपे गर्व करे। अरे नहीं, वो तो साफ बोल रहा है ऐसा बहुत कुछ है, हमारी महान विरासत है जो गर्व करने लायक है। कैसे कह दोगे कि गर्व नहीं कर सकते, ऐसा कुछ भी नहीं है। फिर कहता है उसके भारत के इतिहास में रुचि नहीं है। अरे भाई, बिना रुचि के वो इतनी बड़ी बात कह गया क्या कि कुछ चीजें विभाजित कर रही है, कुछ बांट रही है, कुछ दमन कर रही है, लेकिन फिर भी गर्व करने लायक है। तो बिना इतिहास में रुचि के इतना बड़ा एक्सप्लेनेशन दे दिया उसने। कहता है इसलिए त्याग देना चाहता है क्योंकि भौतिक और आध्यात्मिक विकास को रोक रही है। वो कह रहा है क्यों पुरानी प्रथाओं को उनको त्याग देना चाहता हूं जो शरीर और आत्मा के विकास को रोकती है, उनको रोकना चाहता है ये। I hope आपको आनंद आ रहा है, समझ पा रहे हो ना चीजों को, कितना आसान है ये। कुछ रटना ही नहीं है बेटा, कुछ भी नहीं रटना, बस अपने आप को तैयार करना है इस युद्ध के लिए।
ये लो, ये वाला पैसेज देखते हैं। परिच्छेद है दो, सुनो क्या कहता है। जलवायु परिवर्तन यानी कि क्लाइमेट चेंज का सामना करने और उत्पादक कृषि, वानिकी और मत्स्यन को सुनिश्चित करने के लिए प्राकृतिक परिसंपत्तियों की विविधता की आवश्यक होगी। क्या बात है। कहता है अगर जलवायु परिवर्तन का सामना करना है, अपनी कृषि को उत्पादक बनाए रखना है, वानिकी को उत्पादक बनाए रखना है और मत्स्य पालन की उत्पादकता को सुनिश्चित करना है, तो नेचुरल एसेट्स जो हमारी प्राकृतिक संपदाएँ हैं उनकी विविधता की आवश्यकता होगी। वो डाइवर्सिटी ज्यादा होगी तभी ये इन सारी चीजों की प्रोडक्टिविटी को आप मेंटेन कर पाओगे। उदाहरण के लिए उसने बोला, उदाहरण के लिए फॉर एग्जाम्पल, ऐसी फसलों की किस्मों की आवश्यकता है जो सूखा, गर्मी और बढ़ी हुई CO2 के अंतर्गत अच्छा निष्पादन कर सके, अच्छा परफॉर्मेंस कर सके, परफॉर्मेंस कर सके। हमें ऐसी वैरायटी चाहिए। ओके, लेकिन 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 फसलों को चुनने के लिए निजी क्षेत्र और किसान प्रेरित प्रक्रियाएँ अतीत अथवा वर्तमान दशाओं में अपनाई गई एक रूप किस्मों का समर्थन करते हैं। कह रहा हमें चाहिए तो ऐसी फसलें जो सूखे को, गर्मी को और बढ़ी हुई CO2 के अंतर्गत अच्छा परफॉर्म कर सके, लेकिन कर क्या रहा है हमारा प्राइवेट सेक्टर और हमारे जो किसान हैं, ऐसी प्रक्रियाएँ जो उनकी जो प्रक्रियाएँ है अतीत और वर्तमान दशाओं में अपनाई जाने वाली मोनोकल्चर है ना, मोनोक्रॉप्स का समर्थन करती है, न कि उन किस्मों का जो ज्यादा गर्म, आर्द्र और शुष्क दिशाओं में अच्छा उत्पादन दे सकती हो। ठीक है, आया समझ में? पढ़ लो एक बार, फिर पैसेज का आंसर क्वेश्चन दिखाते हैं। आशीष कह रहे हैं सी सर, अच्छा बेटा इसको जस्ट लाइक आप अपना जिन बच्चों को आता है उनका तो ये रिवीजन क्लास लाइक मान के चलो, ओके, और जो नए हैं उनके लिए बिल्कुल ये आपको पैसेज का दो तीन बार प्रैक्टिस करना होगा, ये बात मान के चलो आप दो तीन बार प्रैक्टिस नहीं करोगे नहीं होगा।
ठीक है, सेम चीज को दो तीन बार करना होगा बेटा। मैथ्स में भी आप सेम ही क्वेश्चन को दस बार रिवाइज करते हो ना, सेम चीज है आपके कॉम्प्रिहेंशन के साथ भी सेम ही चीज है। जैसे मैथ्स और रीजनिंग के सेम क्वेश्चंस को, मैथ्स को रीजनिंग को आप दस बार रिवाइज करते हो सेम क्वेश्चंस को, तब जाके आपकी समझ आती है। सेम आपका पैसेज भी है। अब फिर आगे कहता है कि वर्तमान फसलें, नस्लें, फसल मतलब क्रॉप, नस्लें मतलब उसकी वैरायटीज, और उनके वन्य संबंधी यानी कि जो उनके वाइल्ड रिलेटिव्स है उनके आनुवांशिक संसाधनों की अपेक्षाकृत व्यापक निकाय, जो उनका पूल है, उनको संरक्षित करने के लिए त्वरित प्रजनन कार्यक्रमों की आवश्यकता है। ये क्या कहता है कि जो वर्तमान आपकी फसलें हैं, नस्लें हैं और जो उनके वाइल्ड रिलेटिव्स है, हमें उनके जीन पूल को प्रोटेक्ट करना होगा और उसके लिए हमें फास्ट ब्रीडिंग प्रोग्राम लेके आने पड़ेंगे। अपेक्षाकृत अक्षुण्ण पारितंत्र यानी कि ऐसे पारितंत्र जिन पे कोई आसानी से वो उनका क्षय नहीं होगा, जैसे कहते हैं वन आरोपित जलग्रहण क्षेत्र, मैंग्रोव, वेटलैंड्स, जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को रोक सकते हैं। ये चीजें ऐसी है जो क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट को रोक सकती है। प्रभाव बोला है बेटा, उसके प्रभाव को रोक सकती है। बदलती हुई जलवायु के अंतर्गत ये पारितंत्र भी खुद संकट में आ गए और प्रबंधन की अप्रोच को अपेक्षाकृत अधिक प्रोएक्टिव और अडैप्टेटिव बनाना होगा। हमें मतलब हम जिन पारितंत्रों को ये सोचते थे वो ज्यादा स्टेबल है, आसानी से जिनका विनाश नहीं होगा, वो भी जलवायु परिवर्तन के कारण संकट में आ गए हैं। प्राकृतिक क्षेत्रों के बीच संयोजनों, आपके बहुत सारे नेचुरल एरिया है उनके बीच में संयोजन, एक प्राकृतिक क्षेत्र ये हो गया, एक ये हो गया, इन दोनों को आपस में हमें जोड़ना होगा। जैसे कि हमें माइग्रेशन के गलियारों की आवश्यकता जातियों की गतिशीलता को सुकर बनाने के लिए होगी, जिससे कि जलवायु परिवर्तन का हम सामना कर सके। रोक नहीं सकते लेकिन सामना तो कर सकते हैं। जल्दी से बताओ, पढ़ लिया आपने? फिर पैसेज लगाते हैं, फिर पैसेज लगाते हैं, पढ़ लो इसको, फिर मैं आपको पैसेज दिखाता हूं।
सुकर मतलब ईज है ना, सरल, आसान, ठीक है। कहता है दिए गए पैसेज के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा क्लाइमेट चेंज का सामना करने के लिए जरूरी है? क्लाइमेट चेंज का सामना, सीसी का सामना कर पाए, क्या जरूरी है हमारे लिए, क्या जरूरी है सीसी के लिए, बताओ। जिसको क्लियर नहीं दिख रहा है बेटा वो अपनी पिक्सल क्वालिटी को 360 कर ले, 360 कर ले, अपनी फोन के अंदर से पिक्सल क्वालिटी को साफ नजर आ जाएगा। बहुत सारे बच्चे डी जवाब दे रहे हैं, कुछ ए, कुछ बी दे रहे हैं। Okay, B C D B है ना। अभी यार बहुत हंड्रेड्स में बच्चे जवाब दे रहे हैं तो नाम नहीं ले पाऊंगा, है ना। प्रदीप पाल, पीहू, पवन, सुमंती, राजा राजा, अंकिता, बच्चों का जवाब आ रहा है बी, एक, दो और चार, तो यही सही है। एक भी ठीक है, दो भी ठीक है, चार भी ठीक है, तीन में गड़बड़ है। कहता है कि जो वर्तमान की फसल प्रबंधन पद्धतियां है वो क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करेगी। नो, ये साफ बोला है इसने। देखो कहता है कि जैसा क्लाइमेट चेंज हो रहा है हमें तो ऐसी फसलें चाहिए, हमें अगर कृषि उत्पादकता बढ़ानी है, वानिकी बढ़ाना है, मत्स्य पालन की उत्पादकता को मेंटेन रखना है तो ऐसी फसलें चाहिए, है ना, हमें विविधता को जो मेंटेन करे, जैसे जो सूखे को सहन करे, गर्मी को सहन करे, बढ़ी हुई हो, ऐसी चाहिए। लेकिन कहता है लेकिन हो क्या रहा है, लेकिन जो निजी क्षेत्र है और जो किसान है वो किनको अपना रहे हैं, वो वर्तमान में मोनोकल्चर को फॉलो कर रहे हैं। तो वर्तमान की देखो पैसेज तो कह रहा है बेटा, पैसेज ने कहा, पैसेज ने कहा, सॉरी, पैसेज कहता है हमें वैरायटी चाहिए, हमें वैरायटी चाहिए फसलों की किस्मों की वर्तमान में। लेकिन हो क्या रहा है वर्तमान में, चाहे प्राइवेट सेक्टर हो चाहे आपके फार्मर्स हो, वो वैरायटी को नहीं, वो तो मोनोकल्चर को कर रहे हैं, मोनोकल्चर को कर रहे हैं, यानी कि उनकी, उनका मेथड तो ठीक है ही नहीं। ये देखो एक रूप किस्मों का समर्थन कर रहे हैं। तो अगर हमें जलवायु परिवर्तन का सामना करना है तो इनकी वर्तमान पद्धतियों को बदलना होगा, जबकि वो क्या कह रहा है, विद्यमान फसल प्रबंधन पद्धतियों को अपनाना होगा। नो, तीन को तो निकालो, तीन यहां से निकल गया, तीन यहां से निकल गया और तीन यहां से निकल गया, आपका उत्तर आ गया। समझे? आई बात समझ में? इसको तो मना ही कर दिया उसने। प्राकृतिक जल स्रोतों का संरक्षण करो, अपेक्षाकृत व्यापक जीन पूल का संरक्षण करो, प्रवासन गलियारे, सबकी बात कर रहे हैं। वैसे भी एलिमिनेशन तो बेटा सबसे पावरफुल वेपन है, याद रखना। जो बच्चा इस एलिमिनेशन मेथड को यूज करना सीख गया ना, एलिमिनेशन को, आपकी प्रॉब्लम 50% से ज्यादा सॉल्व हो जाएगी। एक बच्चा कह रहा है सर CSAT में पास करने के लिए कितने नंबर चाहिए? बेटा मैं CSAT का बता देता हूं जिन बच्चों को नहीं पता, CSAT में टोटल क्वेश्चन आते हैं 80, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन है आपके 80 और हर क्वेश्चन ढाई नंबर का है, ढाई नंबर का है, तो यानी कि कितना हो गया ये आपको 200 मार्क्स है। लेकिन आपको चाहिए 33%, 33.33% आपको पास करने के लिए चाहिए। लेकिन समस्या ये है अभी 33% नहीं आ रहा भाई। 80 में से 27 क्वेश्चन ठीक करने हैं, ये मान के चलना, 80 में से 27 क्वेश्चन ठीक करने हैं, नहीं होते। और ये 27 क्वेश्चन आप मैथ से, रीजनिंग से और कॉम्प्रिहेंशन तीनों से मिला के ठीक कर दोगे तो हो जाएगा। 30 भी मुश्किल से होते हैं बच्चों से, 80 में से 30 क्वेश्चन नहीं होते। CSATs में मैथ, रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन, अभी समझ जाओ इसको। हमें किसी भी तरीके से 30 प्लस क्रॉस करना है। काट पीट के 30 आ गए ना, 30 क्वेश्चन आ गए, ठीक है, बहुत है। अपने को क्या करना है यार, 50 लाख के क्या करना है हमें, 50 नहीं चाहिए, 30 ठीक हो जाए वही बहुत बड़ी बात है।
और अगर CSAT क्वालिफाई नहीं करा तो जीएस में चाहे आप 200 में से, याद रखना जीएस में आप 200 में से 160 लेके बैठे रहो, यूपीएससी का आपसे कोई हमदर्दी नहीं है। नेक्स्ट कहता है, कहता है उपर्युक्त परिच्छेदों के संदर्भ में निम्नलिखित पूर्व धारणाएं, यानी कि पूर्व धारणा आ गई तो बेटा पैसेज में जो आपका ऑथर कह रहा है उस, उसको ध्यान में रखते हुए ही आपको जवाब देना है। वो कहता है कि जीविका का विविधीकरण जलवायु परिवर्तन का सामना करने की एक योजना के रूप में काम करता है। एक धान्य फसल पद्धति को अपनाने से पादप किस्म और उनके संबंधी समाप्ति की ओर अग्रसर होते हैं। थर्टी वन, थर्टी वन का जवाब दो मुझे। ठीक है, कुछ बच्चे सी दे रहे हैं, कुछ ए दे रहे हैं। ओके, ओनली ए, कुछ सी है। सी सार्थक, नीलम ए बता रही है, सार्थक सी बता रहा है। दो दो अभी आने दो और जवाब आने दो। बोथ राइट, ओके। हाँ, एक धान्य का मतलब मोनोकल्चर है। यस, एक धान्य का मतलब है मोनोकल्चर, मोनोकल्चर। ठीक है, ओके। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी। अब आप डायरेक्टली देखोगे तो ये तो भाई आपको डायरेक्टली नहीं मिल रहा। मैंने आपको क्या बोला, CSAT की कॉम्प्रीहेंशन की बेसिक प्रॉब्लम ये है, हम डायरेक्ट आंसर खोजते हैं और डायरेक्ट आंसर नहीं है पैसेज के अंदर बेटा।
इनडायरेक्टली ही आपको डिराइव करने होंगे। अभी देख इसने क्या बोला, यहां कह रहा है जीविका का अगर विविधीकरण करना है तो जलवायु परिवर्तन की, है ना, जीविका का विविधीकरण करके ही जलवायु परिवर्तन का सामना करने की एक योजना के रूप में अपना सकते हो। कहता है कि देखो आपने अपना ली है मोनोकल्चर, है ना, आपको ज्यादा जरूरत है किसकी, अगर उसने बोला ये यार ये रहा, अगर आपको जलवायु परिवर्तन का सामना करना है और अपनी कृषि को उत्पादक बनाए रखना है, वानी को उत्पादक बनाए रखना है और मत्स्य पालन को सुनिश्चित करना है, तो आपको प्राकृतिक संपत्तियों की विविधता की आवश्यकता होगी। डाइवर्सिफाइड रखना होगा आपको। सिर्फ एक फसल उगा रहे हो, एक ही तरह का आप कल्चर कर रहे हो, नहीं बच सकते। तो जलवायु परिवर्तन का सामना करना है तो आपको डाइवर्सिफाइड होना पड़ेगा। तो पहला पैसेज तो हो गया, ये लो, जीविका का विविधीकरण जलवायु परिवर्तन के सामना करने की योजना के रूप में काम कर रहा है। सेकंड कहता है एक धान्य फसल, अभी लेकिन हम कर बिल्कुल अलग ही रहे हैं। हमने क्या किया, सिर्फ एक धान्य को ही फॉलो कर रहे हैं। अब उस एक धान्य को फॉलो करने से हमारी वैरायटी, जो हमारी डाइवर्सिटी थी, उसका क्षय हो रहा है। तभी तो उसने क्या बोला, समाप्त अग्रसर है, तो उसने क्या बोला, हमें जिस तरह से मोनोकल्चर हम कर रहे हैं उससे हमें फसलों, नस्लों और वन संबंधियों के संसाधनों के संरक्षित करने के लिए त्वरित कार्यक्रम की जरूरत है, आवश्यकता है। अगर आपने उन नस्लों को, वैरायटीज को, डाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए हमें क्या करना है, त्वरित रूप से करना होगा, इमीडिएटली करना होगा, इसकी जरूरत है, क्योंकि हम लगातार विनाश की ओर बढ़ते जा रहे हैं। तभी तो उसने बोला त्वरित रूप से जरूरत है ना, त्वरित कार्यक्रम की जरूरत है, क्योंकि मोनोकल्चर हावी हो चुकी है, ना किसान करना चाहता डाइवर्सिटी ऑफ क्रॉप्स वैरायटी, और ना ही प्राइवेट प्लेयर करना चाह रहा है। आ रही है बात समझ में? अभी बताओ अब कहां से कहां लिखे हैं बेटा ये शब्द। मैं फिर से ये कह रहा हूं, अगर आपने अपना माइंड ये सेट कर लिया है कि पैसेज की लाइन में आपको उत्तर मिलेगा, तो बेटा ये दसवीं का एग्जाम नहीं है कि आपका कॉम्प्रिहेंशन दिया और उसी के नीचे वो उसने सौ लाइन सौ शब्द दे दिया और उसी को आपने अंडरलाइन करके, अच्छा पहला बचपन में करते थे ना, गाइड में निशान लगा लेते थे, ये पैसेज है, अच्छा इसका उत्तर यहां से यहां तक है, लिख दिया आपने, अच्छा फिर आगे लाइन है, इसका उत्तर यहां से यहां तक है, ये लिख दिया, ये नहीं है, भूल जाओ उसको, गया वो दौर, वो दसवीं था, बारहवीं था, ग्रेजुएशन था, ये यूपीएससी है, कलेक्टर बनना है आपको।
एक बच्चे को तो टॉप ही करना है एग्जाम, है ना, वो क्वालिफाई की नहीं सोच रहा, वो टॉप मारेगा, ठीक है ना। उसको जीएस नहीं पढ़नी, उसको उसको क्वालिफाई भी नहीं करना, उसको 80 में से 80 ठीक करके आने हैं। ठीक है, मेरे को टॉप मारना है। नेक्स्ट पैसेज है, ज्यादा भावुक हो गया है बच्चा अभी, है ना। परिच्छेद, बेटा टॉप मारना है तो जितनी शिद्दत से मुझे पढ़ रहे हैं उतनी ही शिद्दत से मैथ्स वाले टीचर को और उतनी ही शिद्दत से रीजनिंग वाले टीचर को, है ना। डेढ़ घंटे की मेरी क्लास होती है, डेढ़ घंटे की मैथ्स वाले टीचर की क्लास होती है, डेढ़ घंटे की रीजनिंग वाले टीचर की क्लास होती है। दिन में चार घंटे पढ़ोगे और प्लस तीन घंटे उसका प्रैक्टिस करोगे तो हो जाओगे, है ना। ये रास्ता है। सात घंटे डेली आप CSAT पढ़ो, हो जाओगे। यही रास्ता है टॉप मारने का। मुझे भी पढ़ो, मैथ्स वाले को भी पढ़ो, रीजनिंग वाले को भी पढ़ो। कितना हो गया? पंद्रह तिया पैंतालीस। अच्छा ये तो साढ़े चार हो गए, साढ़े चार ये हो गए। बाद में आप एक एक घंटा सबका रिवीजन करना, साढ़े सात घंटे पढ़ोगे, CSAT में टॉप कर लोगे। हाँ आ जाओ। कहता है <laughs> आज शीर्ष पर्यावरणीय चुनौती, मतलब जो क्लाइमेट का जो आपका जो मेन एनवायरमेंटल चैलेंज है, शीर्ष पर्यावरणीय जो आपकी चुनौती है वो जनता और इसकी आकांक्षाओं का समुच्चय है, है ना। लोग और उसकी आकांक्षाओं का समुच्चय, यानी कि कॉम्बिनेशन है, कॉम्बिनेशन है। यदि आकांक्षाएं, यदि आपकी एम्बिशंस सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद की किफायती प्रकार की होगी, किफायती मतलब फालतू में चीजें वेस्ट नहीं कर रहे, तब बहुत अधिक संभावना बनती है कि उस दृष्टिकोण की तुलना में जो पृथ्वी को एक विशालकाय शॉपिंग मॉल की भांति देखता है, ठीक है, क्या कह रहा है, अगर आपको किफायती टाइप की आपकी या सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद की आकांक्षाएं ऐसी थी कि आपको सिर्फ जरूरतों को पूरा करना है, ना कि पृथ्वी को एक विशालकाय शॉपिंग मॉल की भांति देखता है। हमें चमक दमक के आकर्षण के परे जाना होगा, है ना, वो जितना चमक दमक है, यह समझना होगा कि पृथ्वी पर जैविक तंत्र की भांति कार्य करती है, कि ये पृथ्वी चाहिए कि पृथ्वी किसकी तरह काम करती है, पर को हटा दो, जैविक तंत्र की भांति काम करती है। पृथ्वी भी एक जैविक तंत्र है। क्या इन्फरेंस निकाल सकते हो? पृथ्वी मानव की खाद्य, वस्त्र और आश्रय की केवल आधारभूत आवश्यकताओं को पूरा कर सकती है। पर्यावरणीय चुनौती का सामना करने का एकमात्र रास्ता जनसंख्या को नियत करना है, सीमित करना है। हमारे लिए उपभोक्तावाद को कम करना अपने ही हित में है। केवल जैविक तंत्रों का ज्ञान ही पृथ्वी को बचाने में सहायक होगा। बेटा देखो, ये एलिमिनेशन से भी हो जाएगा, ये एलिमिनेशन से भी हो जाएगा। ओके, अगर आपको एक्सट्रीम स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करने आते हैं, एक्सट्रीम स्टेटमेंट, तब भी आप कर लोगे इसको। क्वेश्चन नंबर 32, ज्यादातर बच्चे सी जवाब दे रहे हैं, सी सी, ऑलमोस्ट सारे बच्चों का, कुछ डी भी जवाब दे रहे हैं। ओके, सी, मैक्सिमम बच्चों का जवाब सी आ रहा है, वेल डन। अभी देखो बेटा, इसने पैसेज को पढ़ते हैं। पैसेज में क्या कह रहा कि आज की जो मुख्य चुनौती है, लोग और उनकी जो आकांक्षाएं हैं, इच्छाएं हैं, उनके बीच का कॉम्बिनेशन हम सेट कर पाए। कहता है अगर हमारी आकांक्षाएं सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद, सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद ऐसा था भाई जरूरतों को पूरा करो, बाकी ज्यादा गड़बड़ मत करो, तब बहुत अधिक संभावना बनती है, है ना, कि उस दृष्टिकोण की तुलना में पृथ्वी को एक विशालकाय शॉपिंग मॉल की तरह नहीं देख रहा। शॉपिंग मॉल में क्या गया, ये भी खरीद लिया, ये भी खरीद लिया, ये भी खरीद लिया, ये भी खरीद, जरूरत नहीं है, खरीदते जा रहे हो।
हमें चमक दमक के आकर्षण से परे जाना होगा। अगर हम, हमें किफायती रहना है तो चमक दमक के आकर्षण से परे जाना होगा। समझना होगा कि पृथ्वी भी एक जैविक तंत्र की भांति है, इसके पास भी अनंत चीजें नहीं है, जैविक तंत्र है ये। ज्यादा इसको नोचोगे, ज्यादा इसको खसोटोगे तो ये समाप्त हो जाएगा। तो इसने क्या कहा, मानव को केवल अपने खाद्य, वस्त्र और आश्रय, पृथ्वी केवल इन्हीं चीजों की जरूरतें पूरा कर सकती है। केवल एक्सट्रीम स्टेटमेंट है कि इसके अलावा पृथ्वी कुछ नहीं कर सकती, नहीं, ये नहीं है। वो बस ये कहना चाहता है अपना दृष्टिकोण ऐसा रखो, पृथ्वी को लूटने खसोटने की कोशिश मत करो, थोड़ा सस्टेनेबली यूज करो इसको, किफायती हो जाओ थोड़ा। पर्यावरणीय चुनौती का सामना करने का एकमात्र रास्ता है, कहते हैं पर्यावरण की अगर चुनौती का सामना करना तो एकमात्र रास्ता जनसंख्या को सीमित करना। ये तो यार बिल्कुल ही आपने इलॉजिकल बात कर दी, बिल्कुल ही लॉजिकल बोल रहा है। एकमात्र, इसके अलावा कोई और रास्ता ही नहीं है। पॉपुलेशन को सीमित कर देंगे तो वो इंडस्ट्री जो आपने एस्टेब्लिश की, इतने सारे जो व्हीकल्स है उनका क्या? डी कहता है कि केवल जैविक तंत्रों का ज्ञान ही पृथ्वी को बचा सकता है। केवल, यानी कि अगर केवल हमें नॉलेज हो गई तो हमें नॉलेज होने मात्र से ही, नॉलेज तो सभी को है, करता कौन है? नॉलेज तो मैंने आपको एथिक्स में पढ़ाया था, जैसे बोलता है ना सुकरात, ज्ञान होने के बाद इंसान जितने भी गलत काम करता है अज्ञानता के वशीभूत होके करता है। तब मैंने आपको काउंटर आर्ग्यूमेंट क्या किया था, जो रामायण वाला एग्जाम्पल दिया था। वैसे तो बोला जाता था जो कौन था वो, रावण, सबसे ज्यादा ज्ञानी इंसान बोला जाता था उस टाइम पे, फिर भी गलत काम कर दिया। तो केवल ज्ञान होने से काम नहीं चलेगा, ये तो गलत ही बात है। हमारे लिए उपभोक्तावाद को कम करना होगा, ज्यादा चमक दमक में नहीं पड़ना, शॉपिंग मॉल की तरह पृथ्वी को नहीं देखना, यह हमारे अपने ही हित में है। ठीक है, नेक्स्ट चले। नेक्स्ट पैचेस है, कुछ लोगों का विश्वास है, कुछ लोगों का विश्वास है, कुछ लोगों का विश्वास है। थोड़ा बड़ा कर देते हैं इसको, मुझे लग रहा है शायद आपको देखने में दिक्कत हो सकती है, थोड़ा बड़ा कर देते हैं।
कुछ लोगों का विश्वास है कि नेतृत्व, विश्वास है, बिलीफ है कि नेतृत्व, लीडरशिप एक ऐसा गुण है जो या तो जन्म से ही होता है या बिल्कुल नहीं होता। मतलब जो भी नेता बनेगा या तो जन्म से होगा या बिल्कुल नहीं होगा, जन्मजात गुण है ये। यह सिद्धांत मिथ्या है। कहता है अगर ये बात कर रहे हो तो ये मिथ्या है, क्योंकि क्योंकि इस चीज को नकार दिया उसने। कहता है नहीं, मैं नहीं मानता, ये मिथ्या है ये सब, क्योंकि नेतृत्व की कला अर्जित की जा सकती है। जो लीडरशिप है वो आप अपने अंदर अर्जित कर सकते हो, उसको बिल्ट अप कर सकते हो, एक्वायर कर सकते हो, और अवश्य ही ये सिखाई जा सकती है, अर्जित भी की जा सकती है और सिखाई भी जा सकती है। अब ये बात कह रहे ये कैसे पता चला, आप कैसे कह सकते हो? वो उसने बोला मिथ्या है, जो पुरानी बात थी, कह रहा ये अर्जित भी होगी, सिखाई भी जाएगी। यह खोज, मतलब जो ये पता चला कि वो अर्जित भी की जा सकती है और सिखाई भी जा सकती है, युद्ध के समय में की गई और प्राप्त जो परिणाम है वो प्रशिक्षकों को आश्चर्य रूप में डाल सकते हैं। वॉर के टाइम पे पता चला इस नेतृत्व की कला का। बाएं जाओ, दाएं जाने के विकल्पों का सामना होने पर, कहते नहीं कुछ दाएं जाओ कुछ बाएं जाओ, ऐसे विकल्पों का सामना होने पर हर सैनिक जल्दी ही समझ जाता है कि किसी भी तरफ जाने का एक त्वरित निर्णय लेना अंतहीन चर्चा में लगे रहने से बढ़िया है। या तो आप खड़े हो, सारे यहीं खड़े हो, पता ही नहीं चल रहा किधर जाना है, है ना, दाएं जाना है बाएं जाना है, पता नहीं है, ये सब खड़े हैं बस। अभी दाएं जाना है बाएं जाना है, कह रहे उससे ज्यादा अच्छा है कि किसी और च-, ए, मतलब एक तो सिर्फ चर्चा कर रहा है कि दाएं जाए या बाएं जाए, एक कह रहा है कि या तो दाएं चले जाओ या बाएं चले जाओ, वो ज्यादा बेटर है चर्चा करने से बेटर कि किसी भी तरफ जाने का एक त्वरित निर्णय लेना अंतहीन चर्चा में लगे रहने से बेहतर है। किसी भी दिशा का एक दृढ़ चुनाव कर ले और उसमें सही होने का तब भी संयोग हो सकता है जबकि कुछ न करना लगभग निश्चित तौर पे गलत। कहता है ये तो खाली ही बैठे थे, ये तो खाली ही बैठे थे, सिर्फ चर्चा कर रहे थे कि राइट जाए या लेफ्ट जाए, इनसे ज्यादा अच्छे तो वो है जो राइट गए या लेफ्ट गए। तो कुछ ना करने से ज्यादा अच्छा था कुछ कर जाए, और इससे नेतृत्व के गुणों का विकास हुआ। ये युद्ध के टाइम में इस सारी चीजों की खोज की गई और ये सिद्धांत उस पुराने सिद्धांत को नकारता है कि नेतृत्व जन्मजात होता है, या तो होता है या बिल्कुल नहीं होता। कहते ना कुछ ना करने से अच्छा है कुछ करना।
अब ये बोलना चाहता है, ये लो, लेखक का मत है, क्या मानता है लेखक यहां पे कि नेतृत्व को केवल युद्ध के अनुभव से ही प्राप्त किया जा सकता है। नेतृत्व अगर आएगा तो केवल युद्ध के अनुभव से आएगा। सेकंड कहता है नेतृत्व को अर्जित भी किया जा सकता है और इसको सिखाया भी जा सकता है। थर्ड कहता है प्रशिक्षण के परिणाम दिखाते हैं कि अपेक्षा से अधिक लोग नेतृत्व अर्जित कर लेते हैं, कि जितनों को नहीं करना चाहिए था उससे ज्यादा लोगों ने लीडरशिप को अर्ज कर, उसको एक्वायर कर लिया। और कठिन परिश्रम के बावजूद बहुत कम नेता बनते हैं। बताओ मुझे क्या उत्तर है, क्या सही उत्तर है? ज्यादातर बच्चे बी जवाब दे रहे हैं, बी जवाब दे रहे हैं ज्यादातर बच्चे। ओके, बी ठीक है, बी ओके। साफ कहता है कि नेतृत्व को अर्जित भी किया जा सकता है और सिखाया भी जा सकता है। साफ लिखा है नेतृत्व की कला अर्जित भी की जा सकती है और सिखाई भी जा सकती है। साफ था ये तो, पैसेज के अंदर ही था ये। देखो बेटा, मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूं, एक चीज मेरी मान के चलो, आपको मार्केट में भी बहुत सारे पैसेज मिलेंगे, है ना, मार्केट में भी बहुत सारे पैसेज मिलेंगे, ओके, नो डाउट। लेकिन मैं ये बोलता हूं मार्केट के पैसेज पे जाने से पहले पहले यूपीएससी के सारे पैसेज कर लो। यूपीएससी या किसी स्टेट सर्विस में आ रहा है, जैसे सपोज करो यूपीपीएससी आ रहा है, स्टेट सर्विस के सबसे पहले यूपीएससी के, उसके बाद जब ये कर लो उसके बाद स्टेट सर्विस के, ये पैसेज करने के बाद आप मार्केट के पैसेज पे जाना।
यूपीएससी पिछले 10 सालों से, 11 सालों से, 11 सालों से पैसेज पूछ रहा है, 11 साल से पूछ रहा है, 11 साल। और हर साल वो आपसे 25, 26 या 27, अगर मैं एवरेज 26 भी मान के चलूं, 11 छिका छियासठ, 11 दूनी 22 और 6 28, तब भी 286 पैसेज है, तब भी 286 क्वेश्चन तो सिर्फ यूपीएससी के हो गए। और जिस बच्चे ने, मैं कह रहा हूं, अगर आपने सिर्फ इतना भी प्रैक्टिस कर लिया तब भी यूपीएससी का पीटी का आपका CSAT के कॉम्प्रिहेंशन हो जाएंगे। बाजार के मटेरियल पे ज्यादा भटकने की जरूरत नहीं है। करना है फिर भी, अगर आपके मन में इच्छा है फिर भी मैं इतना ही कहूंगा कि मैक्सिमम, मैक्सिमम 50 पैसेज लगा लेना, बस मैक्सिमम 50 क्वेश्चन और लगा लेना बाहर से, 50 क्वेश्चन और लगा लेना कॉम्प्रिहेंशन के, बस इससे ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन पहले ये करना जरूरी है। ओके, मानो मेरी मानो, मेरी मानो, आपको ये पे करेगा, भटको मत, सच में भटको मत, क्योंकि आपको अपना एनालिटिकल अप्रोच बढ़ाना है, आपको अपनी रीडिंग स्किल बढ़ानी है, आपको अपनी कॉम्प्रिहेंड स्किल डेवलप करनी है। मेन उद्देश्य उस डेवलपमेंट के पार्ट का है। पैसेज तो अपने आप सॉल्व होने लगेंगे, ज्यादा मत भटको। नेक्स्ट आया, कहता है क्लाइमेट चेंज। मैंने देखो सबसे पहले बताया यूपीएससी के फेवरेट है क्लाइमेट चेंज, मोस्ट फेवरेट है इसका क्लाइमेट चेंज। सेकंड ये एग्रीकल्चर पे पूछता है, एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर है ना, और एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ ही बायोटेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, ओके। और उसके बाद पता नहीं आर्कटिक पे उसका क्या है, आर्कटिक अंटार्कटिक बर्फ पिघलना, आर्कटिक अंटार्कटिक बर्फ पिघलना, ये सारी चीजें बहुत पूछता है भाई वो, है ना। हर साल ही मिल रहे हैं, हर साल तीन चार तीन चार पैसेज है इस पे, और घुमा फिरा के एक ही बात पूछ रहा है। तो फिर से देखो क्लाइमेट चेंज कह रहा है, क्लाइमेट चेंज का निवारण करने की सभी कार्यवाहियों में अंततः लागत अंतर्निहित है। अगर आपको क्लाइमेट चेंज का सामना करना है तो उसके लिए आपको कॉस्ट को वहन करना होगा, उसकी एक लागत है।
भारत जैसे देशों के लिए, भारत जैसे बोला है, भारत नहीं बोला, भारत और भारत जैसे देशों के लिए अनुकूलन, एडेप्टेशन और प्रशमन यानी कि मिटिगेशन योजनाओं और परियोजनाओं को अभिकल्पित और कार्यान्वित करने के लिए वित्त पोषण उचित रूप से बहुत अहम है। कह रहा है अगर भारत या अन्य विकासशील देशों की बात करें और अगर हमें जलवायु परिवर्तन का सामना करने के लिए अनुकूलन और मिटिगेशन की प्लानिंग करनी है, योजनाएं बनानी है, उसके लिए पैसे की जरूरत है, है ना। उचित रूप से बहुत अहम है। कौन? वित्त पोषण, फाइनेंसिंग चाहिए हमें इसके लिए। और भारत जैसे विकासशील देश के लिए जो कि जलवायु परिवर्तन की सर्वाधिक मार झेलने वालों में से एक है ना होगा, भविष्य में जब मार झेलेंगे हम <clears throat> जलवायु परिवर्तन की, तब वित्तीय विकास की इसकी आवश्यकता को देखते हुए यह समस्या और भी गंभीर हो जाएगी, है ना, और गंभीर है। अधिकतर देश निश्चित ही जलवायु परिवर्तन को वास्तविक खतरे के रूप में देखते हैं और अपने पास के सीमित संसाधनों को अधिक व्यापक और एकीकृत तरीके से प्रयोग करके इसके निवारण का प्रयास कर रहे हैं। ये लो, कहना क्या चाहते हो, समझ गए ना? जब भी पूरा पैसेज पढ़ो तो ये ध्यान रखो कहना क्या चाहते हो। कहना ये चाहता है क्लाइमेट चेंज है, क्लाइमेट चेंज का सामना करना है तो पैसा लगेगा भाई। और ऐसे में वो देश जो विकासशील है, भारत जैसे विकासशील देश, हमें तो दोहरी मार पड़ेगी। एक तो हमें अपनी विकास की गतिविधियों के लिए पैसा चाहिए और दूसरा जलवायु परिवर्तन का सामना करने के लिए भी पैसा चाहिए। लेकिन फिर भी हम ये काम कर रहे हैं। कहा ना, अपने पास के सीमित संसाधनों को अधिक व्यापक और एकीकृत तरीके से प्रयोग करके इसके निवारण का प्रयास कर रहे हैं, ये कहना चाहता है। अजम्पशन क्या है, क्या कहना चाहता है ऑथर? ऑथर क्या कहना चाहता है? <coughs> सॉरी, पहला कि क्लाइमेट चेंज विकसित देशों के लिए चुनौती नहीं है, पहली बात। अनेक देशों के लिए जलवायु परिवर्तन एक नीतिगत मुद्दा और एक विकास का मुद्दा है। तीसरा, वित्तीय तरीके और साधन खोजने होंगे ताकि विकासशील देश अपनी अनुकूलन क्षमता बढ़ा सके। 49 बताओ, ज्यादातर बच्चे सी जवाब दे रहे हैं, कुछ बी जवाब दे रहे हैं, कुछ बी वाले, बी वाले मतलब केवल तीन। चलो बात करेंगे। कुछ बच्चे डी भी बोल रहे, एक दो तीन, क्या बात है। B B B B B B C C C, और इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी। पहले चलते एक पहले वाले पे चलते, ये वाला इसको देखते हैं। कहता है कि क्लाइमेट चेंज विकसित देशों के लिए चुनौती नहीं है, और अजम्पशन है। अजम्पशन का मतलब हमें पैसेज पे टिका रहना है। पैसेज में क्या कहना चाहता है, पूरे पैसेज में मुझे यह बताइए कि कहां लिखा है कि विकसित देशों के लिए चुनौती नहीं है। आप मुझे पूरे पैसेज में बताओ कि कहां लिखा है कि यह विकसित देशों के लिए चुनौती नहीं है। इनफैक्ट इसने बोला लागत तो लगेगी, पैसा लगेगा, चाहे कोई भी हो, चाहे विकसित देश होगा उसका भी पैसा लगेगा, चाहे विकासशील देश हो उसका भी पैसा लगेगा, पैसा दोनों का लगेगा। ये अलग बात है इनके पास ज्यादा पैसा है तो इन पे ज्यादा फर्क नहीं आएगा, इनके पास कम है तो इन पे ज्यादा प्रभाव आएगा। भाई ऐसा थोड़े ना अमेरिका का पैसा नहीं लग रहा, लग रहा है। यूरोप के देशों का, इंग्लैंड का पैसा नहीं लग रहा, लग रहा है। फ्रांस का लग रहा है, जर्मनी का लग रहा है, सबका ही पैसा लग रहा है। तो पैसा तो सभी का ही लगेगा, चुनौती सबके लिए है। बस ये है किसी के पास हजार रुपए थे, किसी के पास सौ रुपए। तो जलवायु परिवर्तन विकसित देशों के लिए चुनौती नहीं है, तो पहली बात तो इस पूरे पैसेज में कहीं नहीं है। अजम्पशन में मैंने आपको क्या बोला था, अजम्पशन पैसेज को वो उसका दृष्टिकोण है, उसी के दृष्टिकोण के अनुसार हमें बात करनी होगी। तो पहला तो गया, अगर पहला गया, पहला जाते ही ये देखो, पहला जाते ही पहला इसमें से गया, पहला इसमें से गया। आपके पास दो ऑप्शन बचते हैं, बी या सी। अभी दोनों में तीन कॉमन है, तीन तो है, ये रहा, तीन तो ये है, चलो तीन तो आ गया हमारा उत्तर, क्योंकि कह रहा है वित्तीय तरीके और साधन खोजने होंगे ताकि विकासशील देश अपनी अनुकूलन क्षमता बढ़ा सके। वो पहले ही बोला पैसा लगेगा, तो इनके पास वैसे ही पैसा कम है, तो ज्यादा हमें वित्त पोषण, कहा था ना बहुत अहम होगा वित्त पोषण, ठीक है। असली मुद्दा आया बी वाले को लेके, सेकंड वाले स्टेटमेंट को लेके कि ये सही कैसे है। देखो इसने क्या बोला कि जो जलवायु अनेक देशों के लिए, वो अनेक देश कौन है? भारत और अन्य विकासशील देश। सुनो, भारत प्लस अन्य विकासशील देश है।
उनके साथ दिक्कत क्या है? डबल प्रॉब्लम है। उनको अपने आर्थिक विकास के लिए भी पैसा चाहिए, आर्थिक विकास के लिए भी पैसा चाहिए, और दूसरा क्लाइमेट चेंज का सामना करने के लिए भी पैसा चाहिए। तो अब कौन सी नीति अपनाए? ये वाली नीति किसके साथ कटौती करे, इसके साथ करे, इसके साथ करे, दोनों को चले, कैसे चले? ये एक नीतिगत मुद्दा हो गया। पैसा हमारे पास रिसोर्सेज लिमिटेड है और समस्या सामने खड़ी है। तो कहता है अनेक देशों के लिए जलवायु परिवर्तन एक जटिल मुद्दा है। यहां डाले, यहां डाले, कितना डाले, कैसे डाले, और एक विकास का मुद्दा भी है। अब बताओ, आई बात समझ में आपको? जल्दी से बताइए मुझे, ये पॉइंट क्लियर हुआ या नहीं? अनेक देशों के लिए बोला है उसने, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, वेल डन। आगे चलते हैं अभी पैसेज नेक्स्ट चलते हैं। कहता है भारत में जैव मात्रा तथा कोयले से खाना पकाना स्वास्थ्य समस्याओं के प्रमुख कारकों के रूप में स्वीकृत है। किससे? या तो आप जैव मात्रा, कुछ भी लकड़ी वगैरह, उपले वगैरह, या कोयले से अगर आप खाना पका रहे हो तो स्वास्थ्य समस्याओं का प्रमुख कारक है और स्वीकृत भी है कि हां ऐसा होता है। कहता है तथा तथा निर्धन जन समुदाय की स्त्रियां और बच्चे सर्वाधिक जोखिम का सामना कर रहे हैं। प्रतिवर्ष इन घरों में 10 लाख से अधिक असामयिक मृत्यु घरेलू वायु प्रदूषण, है ना, 10 लाख से ज्यादा मृत्यु हो रही है बेटा इंडोर एयर पोल्यूशन से, इंडोर एयर पोल्यूशन 10 लाख से ज्यादा मृत्यु हो रही है।
जो खाना बनाने में प्रयुक्त एक प्रदूषक ईंधन से होती है। वो ईंधन क्या है? जैव मात्रा या कोयले का इस्तेमाल इसके कारण होती है तथा ऐसे ईंधन से देश की बाह्य वायु प्रदूषण के चलते 1.5 लाख अन्य मृत्यु होती है। इन्हीं ईंधनों का जब हम बाह्य वायु प्रदूषण में भी रोल है, उससे भी डेढ़ लाख मृत्यु हो रही है जैव मात्रा और कोयले जैसे ईंधन से। यद्यपि कहते हैं हालांकि स्वच्छ खाना बनाने के ईंधन जैसे कि एलपीजी, प्राकृतिक गैस और बिजली का उपयोग करने वाले भारतीय जन समुदायों का हिस्सा होले होले बढ़ रहा है, धीरे धीरे बढ़ रहा है। लेकिन प्रदूषक ठोस ईंधन को, पॉल्यूटेड सॉलिड आपका जो ईंधन है, अभी भी प्रमुख खाना बनाने वाले ईंधन के रूप में उपयोग में लाए जाने वालों की संख्या 30 सालों से 70 करोड़ पर अभी भी है। यानी कि पिछले 30 सालों में धीरे धीरे एलपीजी, नेचुरल गैस बढ़ तो रहा है, लेकिन अभी भी 70 करोड़ लोग ठोस ईंधन, कोयले का, लकड़ी का, उपलों का उनका इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, पढ़ लिया आपने? पढ़ लो एक बार खुद से। ठीक है, क्या इन्फरेंस निकाल सकते हो? इन्फरेंस का मतलब डायरेक्टली नहीं मिलेगा बेटा, सीधा ही कह रहा है ये। इन्फरेंस का मतलब है आपको डायरेक्टली नहीं मिलेगा, तो किसी लाइन को खोजने की कोशिश मत करना, मिल जाए तो ठीक है, लेकिन डायरेक्टली नहीं मिलने वाला, ये इनडायरेक्टली छुपा हुआ है, इसके अंदर इनडायरेक्टली छुपा हुआ है। कहता है कि ग्रामीण जन, ग्रामीण लोग स्वास्थ्य खतरों के प्रति बढ़ती जागरूकता के कारण अब प्रदूषक ठोस ईंधन के उपयोग को त्याग रहे हैं। पहला कहता है भारत के घर के अंदर की वायु प्रदूषण की समस्या का समाधान खाना बनाने के स्वच्छ ईंधन के उपयोग को आर्थिक सहायता देकर किया जा सकता है। लोगों को आप इकोनॉमिक इंसेंटिव दे दो, उससे सॉल्यूशन हो जाएगा। भारत को प्राकृतिक गैस के आयात को बढ़ाना चाहिए और अधिक बिजली उत्पादन करनी चाहिए। फिर निर्धन घरों में खाना बनाने की गैस तक उनकी पहुंच बनाकर असामयिक मृत्यु को कम किया जा सकता है, कम किया जा सकता है। बताओ, ज्यादातर बच्चे डी जवाब दे रहे हैं, कुछ बच्चे बी भी दे रहे हैं। बी, डी इसका सही उत्तर है, ऑप्शन डी इज करेक्ट। देखो इस पूरा पैसेज में ये कहना क्या चाहता है, पहले मैंने क्या बोला, हर पैसेज को पढ़ने के बाद अपने आप से एक प्रश्न करेंगे, कहना क्या चाहते हो। कहना यह चाहता है कि भाई साहब कि जो आपका सॉलिड, जो आपका प्रदूषक ईंधन है उससे 10 लाख तो हर साल इंडोर एयर पोल्यूशन से और 1.5 लाख लोग बाहर इससे मर रहे हैं। ओके, और ऐसा नहीं है कि सरकार कुछ नहीं कर रही, सरकार कर रही है, है ना, और लोग भी कर रहे हैं। कहते हैं धीरे धीरे स्वच्छ ईंधन जैसे कि एलपीजी, नेचुरल गैस और बिजली का उपयोग करने वाले भारतीय जन समुदायों का हिस्सा बढ़ रहा है, लेकिन धीरे धीरे बढ़ रहा है, धीरे धीरे। लेकिन अभी भी 70 करोड़ लोग पिछले 30 सालों से ठोस ईंधन का ही इस्तेमाल कर रहे हैं। यानी कि इसका मतलब क्या है, कहना यह चाहता है कि अगर समस्या का समाधान करना है, समस्या का समाधान करना है तो क्या करना होगा। ये समस्या है, समस्या का समाधान क्या है, आपको स्वच्छ इंजन ईंधन का इस्तेमाल करना होगा, बस। अगर आपको इस प्रॉब्लम से निकलना है तो क्लीन फ्यूल इस्तेमाल करना होगा, और वो क्लीन फ्यूल क्या है, आपका एलपीजी हो सकता है, नेचुरल गैस हो सकता है या बिजली हो सकती है। लेकिन इसमें एक चीज और भी बोल रहा है, कह रहा धीरे धीरे बढ़ रहा है। धीरे धीरे बढ़ने का मतलब लोगों का एटीट्यूड चेंज नहीं हो रहा, लोगों का एटीट्यूड चेंज नहीं हो रहा है, धीरे धीरे क्यों बढ़ रहा है। अब आ जाओ, ग्रामीण जन स्वास्थ्य खतरों के प्रति जागरूकता को देखते हुए इसको त्याग रहे हैं। कहां त्याग रहे हैं भाई, उसने तो बोला 30 सालों से अभी भी 70 करोड़, ये समझ ही नहीं रहे हैं, 30 सालों से अभी भी 70 करोड़ लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, समझ नहीं आ रहा कहां त्याग रहे हैं वो। अगर वो बोलता कि नहीं सरकारी योजनाओं के चलते 50% से भी ज्यादा गिरावट आ गई तो मान लेते हाँ रे हाँ भाई छोड़ रहे हैं। नो, ये तो है ही नहीं।
सेकंड कहता है भारत के घरों के अंदर वायु प्रदूषण की समस्या का समाधान खाना बनाने के स्वच्छ ईंधन के लिए आर्थिक सहायता दे दो, लोगों को पैसा दे दो। वो ये नहीं कह रहा है लोगों को पैसा दे दो, प्रॉब्लम यहां एटीट्यूड चेंज की है, धीरे धीरे कर रहे हैं, आर्थिक सहायता से नहीं अपनाएंगे वो। पिछले 30 सालों से उतने ही बने हुए, यानी कि वो अपना एटीट्यूड चेंज नहीं करना चाह रहे। ओके, ये भी गया। भारत को प्राकृतिक गैस के आयात को बढ़ाना चाहिए और अधिक बिजली का उत्पादन करना चाहिए। क्यों पैसेज में कहीं बोला कि भारत के पास उतना एलपीजी नहीं है, भारत के पास उतना विद्युत नहीं है, उतना नेचुरल गैस नहीं है। और अगर आपने चलो बढ़ा भी लिया, चलो आपकी फॉर एग्जांपल मान लेते हैं, प्रॉब्लम तो यह है वो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे ना, एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे लोग बाग, नहीं कर रहे। धीरे धीरे तभी तो बोल रहा है वो, धीरे धीरे अपना रहे हैं, धीरे धीरे एक्सेप्टेंस नहीं है लोगों के अंदर। डी पे आता हूं, डी पे आते हैं, निर्धन घरों में खाना बनाने की गैस तक उनकी पहुंच बनाकर इन मृत्यु को कम किया जा सकता है। हाँ, अगर उन्होंने क्लीन फ्यूल अपना लिया, क्योंकि पैसेज में यही बोल रहा है लोग मर रहे हैं, गरीब परिवारों की स्त्रियां और बच्चे मर रहे हैं, उनकी आप मृत्यु को कैसे रोक सकते हो? अगर हाँ उन्होंने स्वच्छ ईंधन अपना लिया तो बच जाएंगे। जा सकता है बोल रहा है बेटा, उसने ये नहीं बोला हो जाएगा। हाँ ठीक है, उसने पॉसिबिलिटी बताई कि अगर आपने अपना लिया तो बच जाओगे। चले, बच्चे बोल रहे हैं सर दो सिलेंडर लगते हैं महीने में और मही-, <laughs> सिलेंडर महंगा हो गया तो क्या करे, है ना। कोशिश करो बेटा घर में मैनेजमेंट करो। मैनेजमेंट क्या होता है बताते हैं आपको। अभी घर के अंदर पांच मेंबर है, है ना, पांच मेंबर है, ओके। और घर के अंदर खाना बना लिया आपने इवनिंग में साढ़े सात बजे, सपोज करो एग्जाम्पल। अभी एक मेंबर साढ़े सात बजे खाएगा, एक बोलेगा मेरे को नौ बजे दो, ओके, एक बोलेगा मेरे को ग्यारह बजे दो, एक बोलेगा मेरे को तो बारह बजे दो, और जब भी देंगे भाई मुझे गर्म करके दो। तो सेम फूड जो आपने सात बजे बनाया था उसको आठ बजे, नौ बजे गर्म कर रहे हो, ग्यारह बजे गर्म कर रहे हो, बारह बजे, सेम फूड पे आपने तीन टाइम आपने अपनी जो ईंधन था उसको वेस्ट किया है। ये तो भाई डिसिप्लिन लेके आना पड़ेगा, ये व्यवहार से ही चीजें सुधरेगी, मिसयूज को कम करना होगा।
ठीक है, तभी हो सकता है। भाई रिसोर्स है, सदुपयोग करना सीखना होगा। ओके, आप इलेक्ट्रिक इंडक्शन का इस्तेमाल कर सकते हो, इलेक्ट्रिक इंडक्शन कर सकते हो। इलेक्ट्रिक जो आपका चूल्हा होता है, एटलीस्ट उस पर दूध गर्म कर लो, कुछ काम उधर कर लो, कुछ उधर कर लो। अगर आपकी गैस से सस्ती बिजली है तो कुछ काम बिजली वाले चूल्हे पे कर लो। ठीक है बेटा, इलेक्ट्रिक का ऑप्शन भी है, इलेक्ट्रिक का ऑप्शन भी है। नेक्स्ट आ गया, गजब का पैसेज है, और ये चॉइस तो बेटा आपको करनी है। देखो, हेल्थ बचानी है या पैसा बचाना है, आपको देख लेना आपके लिए जो ज्यादा प्रायोरिटी है, हेल्थ ज्यादा प्रायोरिटी है या पैसा। आपने अभी नौ सौ रुपए का सिलेंडर मान के चलते हैं, ये ठीक है। अभी किसी का हेल्थ खराब हो गया, एक बार ही डॉक्टर के पास जाओगे पांच सौ रुपए ले लेगा। लेकिन हम इसको प्लान नहीं करते, हम ये सोचते बीमार हो गए तो जाएगा ही वो, लेकिन उस बीमारी के कारण के पीछे आप जान सकते हैं उसको जो हेल्थ इश्यू है, कफिंग है, उसको अस्थमा हो गया, आंख का प्रॉब्लम हो गया, दस चीजें हो गया, तो डॉक्टर के पास भी तो आपने जाके पैसा दिया। तो इसलिए आर्ग्यूमेंट नहीं चलते बेटा, आपको प्लान करना होता है अपने खर्चों को। चार बार डॉक्टर के पास जाओगे ना एक महीने में, दो हजार रुपए तो आपके वैसे ही लग गए। लेकिन हमारा ये एटीट्यूड बन गया, अरे नहीं, उस कोयले से, उस उपले से, उस लकड़ी से कैसे बीमार हो सकते हैं हम, हम तो हजारों साल से ही ऐसे बनाते आए हैं। आगे चलो, वैज्ञानिक ज्ञान के अपने संकट है, विज्ञान साइंटिफिक नॉलेज के अपने संकट है, लेकिन कहते हैं लेकिन सभी बड़ी चीजों के साथ ऐसा ही है, जितनी भी बड़ी चीजें होती है ऐसा ही होता है। उन संकटों से परे जिनके द्वारा यह ज्ञान वर्तमान को डराता है। भाई संकट है वैज्ञानिक ज्ञान के, लेकिन कहता है हर बड़ी चीजों के साथ ऐसा होता है। बेनिफिट है तो उसके नुकसान भी हो सकते हैं। जिनके द्वारा यह ज्ञान वर्तमान को डराता है उन संकटों से परे, कहता है अगर उन सारी चीजों को भूल जाओ जिनके द्वारा यह वर्तमान को डराता है, एक संभावित सुखी विश्व जो कि गरीबी रहित है, युद्ध रहित है, रोग मुक्त है, का भविष्य का निरूपण उसको कौन तैयार करेगा? विज्ञान तैयार करता है और किसी से नहीं हो सकता। ये काम विज्ञान ही कर सकता है, एक आपको बेहतर जीवन देने का काम। विज्ञान के चाहे कोई भी अप्रिय परिणाम हो, उसके कितने भी आपके अप्रिय परिणाम हो सकते हैं, वो अपनी विशेष प्रकृति में विज्ञान मुक्तिदाता है, लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। ठीक है, बताओ क्या इंप्लीकेशन है? अभी देखो इंप्लीकेशन आ गया बेटा, इंप्लीकेशन, इंप्लीकेशन सुखी विश्व विज्ञान का स्वप्न है। इंप्लीकेशन में मैंने आपको क्या बताया था? फ्यूचर ओरिएंटेड है, ये फ्यूचर ओरिएंटेड है, भविष्य की बातें करता है इंप्लीकेशन। विज्ञान ही एक सुखी विश्व का निर्माण कर सकता है, लेकिन यह अकेला सबसे बड़ा संकट भी है। विज्ञान के बिना सुखी विश्व संभव नहीं है, सुखी विश्व का होना बिल्कुल संभव नहीं है। विज्ञान हो या ना हो, दुनिया में कोई सुखी विश्व की बात जैसी बात नहीं हो सकती। ठीक है, बच्चे जवाब दे रहे हैं, ज्यादातर बच्चों का ए जवाब आ रहा है, कुछ का बी भी आ रहा है। ए ए ए, ठीक है, बी भी आ रहा है। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए। देखो एक चीज तो आप समझो बेटा, इसने क्या बोला? इसने बोला है कि वैज्ञानिक ज्ञान के अपने संकट है, लेकिन हर अच्छी चीजों के साथ ऐसा होता है कि उसके बुरे प्रभाव भी होते हैं।
लेकिन ये ये भी बोल रहा है कि अगर जो बुरे चीज है जिससे आप डर रहे हो, अगर उसको छोड़ दो, सपोज करो आप न्यूक्लियर एनर्जी को लेके आप बोलो इसका न्यूक्लियर बॉम्ब हो सकता है, वो लीकेज हो सकता है, उससे दुनिया का विनाश हो सकता है, ठीक है, उसको अगर हटाओ, लेकिन वो एक एनर्जी है, क्लीन एनर्जी है, आपकी ऊर्जा आवश्यकता आवश्यकताओं को पूरा कर सकती है, घरेलू आवश्यकताओं, औद्योगिक आवश्यकताओं, आपके विकास का आधार हो सकती है। ओके, तो कह रहा है विज्ञान वरदान और अभिशाप दोनों चीज है, लेकिन अगर उसके अभिशाप को, उसके नकारात्मक प्रभाव को हटा दो तो आपका बेहतर विश्व, गरीबी रहित, युद्ध रहित और रोग मुक्त जो आपका भविष्य है वो कौन बनाएगा? विज्ञान। एक बेहतर विश्व का सृजन विज्ञान करेगा और किसी से नहीं हो सकता। यह काम कोई और नहीं करेगा, विज्ञान कर रहा है इस काम को। विज्ञान के चाहे कितने भी आपके अप्रिय परिणाम हो, लेकिन वो मुक्तिदाता है, उससे लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व होती है। यानी कि ओवरऑल ये क्या कहना चाहता है? ये कहना चाहता है कि विज्ञान से ही बेहतर भविष्य बनेगा, विज्ञान से आपका बेहतर या सुखी भविष्य बनेगा। अभी चाहे कोई भी बात हो, इसके कितने भी दुष्परिणाम हो या कुछ भी हो। देखो इसको, सुखी विश्व विज्ञान का स्वप्न है। और वैसे भी मैंने क्या बताया, जैसे ही इंप्लीकेशन आएगा फ्यूचर ओरिएंटेड है। आई बात समझ में? कहता है विज्ञान ही सुखी विश्व का निर्माण कर सकता है, लेकिन यह अकेला सबसे बड़ा संकट है। इसने ये तो कहीं भी नहीं बोला कि सबसे बड़ा संकट भी विज्ञान है। अकेला सिंगल, कहते दुनिया का सिंगल सबसे बड़ा संकट विज्ञान है। नहीं भाई, इसने ये जरूर कहा है कि हर अच्छी चीज के बुरे परिणाम होते हैं और विज्ञान के साथ भी ऐसा ही है, लेकिन विज्ञान ही इस दुनिया का सबसे बड़ा संकट है ये तो कहीं भी नहीं कहा। ठीक है, और कहता है विज्ञान के बिना सुखी विश्व संभव नहीं है। यहां पे मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि जब भी दो ऑप्शन आपके एक जैसे आ सकते हैं बेटा, there can be two option जो एक जैसे आपको नजर आए कि ऑप्शन ए भी मोर और लेस ऐसा है, ऑप्शन बी भी। बस ध्यान रखना जो ऑप्शन आपका पॉजिटिव है, जिसका पॉजिटिव इंक्लिनेशन है, एक ऑप्शन होगा वो उसका नेगेटिवली वो अपनी बात को कह रहा है, नेगेटिव इंक्लिनेशन के साथ कह रहा है, तो हमें पॉजिटिव के साथ जाना है। ए ज्यादा पॉजिटिव है। सुखी विश्व विज्ञान का स्वप्न है, क्योंकि यही, ये देखो, यही क्या करेगा, गरीबी से रहित, युद्ध से रहित, रोग मुक्त भविष्य बनाएगा।
ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट पैसेज। परिच्छेद कहता है आर्कटिक के जीवाश्म ईंधन, आर्कटिक में, आर्कटिक समझ रहे हो ना, ये इक्वेटर है, ये जीरो डिग्री, यहां पे आपका आर्कटिक है और ये आपका अंटार्कटिक है, ये अंटार्कटिक है, अंटार्कटिका है, ये आपका आर्कटिक है। कहता है आर्कटिक का जीवाश्म ईंधन, वहां पे जो आपका फॉसिल फ्यूल है, मत्स्य है और खनिजों के जो विपुल भंडार है, अब वर्ष में कहीं अधिक लंबे समय तक सुलभ है। मतलब आर्कटिक में बहुत सारे आपके फॉसिल फ्यूल है, फिशिंग आपके मत्स्यन कर सकते हो, बहुत सारे मिनरल्स है, बड़ा भंडार है अब, लेकिन साल में ज्यादा समय के लिए उपलब्ध है। ज्यादा समय के लिए उपलब्ध होने का मतलब आपको पता है आर्कटिक क्षेत्र में बर्फ रहती है, लेकिन इन दिनों ग्लोबल वार्मिंग की वजह से वो बर्फ पिघल जा रही है, तो वो जो दबे हुए आपके संसाधन है वो हमें नजर आ रहे हैं। लेकिन कहता है लेकिन अंटार्कटिक, इसकी बात कर रहा है अंटार्कटिक, जो कि शीत युद्ध के कोल्ड वार के दौरान हुई अंटार्कटिक संधि के कारण शोषण से संरक्षित है। कहते हैं कोल्ड वार के टाइम पे अंटार्कटिक को लेके एक संधि हो गई थी, बोला था कि इसका कोई शोषण नहीं करेगा और किसी भी देश के द्वारा किए जाने वाले राज्य क्षेत्रीय दावों के अंतर्गत नहीं आता। और अगर कोई भी देश इस अंटार्कटिका पे अपना क्षेत्रीय दावा बोलना चाहता है कि ये मेरा, ये मेरा, वो वैलिड नहीं है। इसके विपरीत, किसके? अंटार्कटिक के विपरीत आर्कटिक को औद्योगिकरण से सुरक्षित रखने की कोई कानूनी व्यवस्था नहीं है। मतलब अंटार्कटिका के लिए तो थी, इसके लिए नहीं है। विशेषकर उस समय जब विश्व अधिक से अधिक संसाधनों के लिए लालायित है, संसाधनों के पीछे भाग रही है पूरी दुनिया, ये मेरा, ये मेरा, ये मेरा, ये सब मैं ले लूं। हिम मुक्त ग्रीष्म यानी कि आइस से रहित ग्रीष्म की सुस्पष्ट संभावना ने आर्कटिक के तट वाले देशों को पिघलते हुए सागर, यहां का ग्रीष्म काल में हिम पिघल गया तो पिघलते हुए सागर के बड़े खंडों की, यहां से बड़े बड़े क्षेत्र अब पहले तो बर्फ के नीचे थे, अभी सामने आ गए, इनकी छीना झपटी के लिए उत्साहित कर दिया। अब इसको लेके छीना झपटी कर रहे हैं कौन? आर्कटिक के तट वाले देशों को, जिनका आर्कटिक से तट लगता है, है ना, विशेषकर उनको। आ गई बात समझ में?
कहना क्या चाहता है आप बताओ, कहना क्या चाहता है? कहना ये चाहता है दो ऐसे क्षेत्र थे, एक तो हमने सुरक्षित कर लिया कानूनी रूप से, ये वाले को हम सुरक्षित नहीं कर पाए, नहीं कर पाए तो अब इसको लेके जैसे ही बर्फ पिघलती है तो इसको लेके सब आगे पीछे भाग रहे हैं कि मैं कब्जा लूं, मैं कब्जा लूं, मैं कब्जा लूं, आर्कटिक पे जो भी मिल रहा है। इंप्लीकेशन क्या है? Implication future oriented, future oriented होगा और इसमें कॉज की, इफेक्ट की और सॉल्यूशन की बात करते हैं हम, इन इन चीजों की हम बात करेंगे। इंप्लीकेशन कहता है भारत आर्कटिक क्षेत्र में राज्य क्षेत्रीय दावे कर सकता है और उसके संसाधनों तक भारत की मुक्त पहुंच हो सकती है, कोई रोकने वाला नहीं है हमें। आर्कटिक में जाएंगे हम, है ना, कोई रोकने वाला नहीं। आर्कटिक में ग्रीष्म हिम का पिघलना भू राजनीति में परिवर्तनों का कारण बन सकता है या कारण बनता है। आर्कटिक क्षेत्र के भविष्य में, आर्कटिक क्षेत्र भविष्य में विश्व के संसाधनों की कमी की भारी समस्या को सुलझाएगा। और कहता है आर्कटिक क्षेत्र में अंटार्कटिका से ज्यादा संसाधन है। कहता है कि आर्कटिक वाले के पास, इसके पास इससे ज्यादा रिसोर्स है। बताओ 52, 52 का जवाब दो। ज्यादातर बच्चों के जवाब आ रहे हैं बी। देखो पहले वाला तो है ही नहीं। भारत आर्कटिक प्रदेश में क्षेत्रीय दावे कर सकता है और उसके संसाधनों तक, देखो दावे कर सकता है, कर लो। पहली बात तो, पहली बात तो क्या है, इसने साफ बोला है कि जो तटीय क्षेत्र है आर्कटिक के तट वाले देशों के बीच में छीना झपटी चल रही है, तो भारत तो है ही नहीं उसमें। आर्कटिक कहां है? आर्कटिक यहां है, भारत यहां है, है ना, हम यहां हैं, इंडिया यहां पे है, काफी दूर है। तो क्षेत्रीय दावे किस आधार पे करेगा? उसने साफ बोला है आर्कटिक के तट वाले देशों में ज्यादा छीना झपटी होगी, भारत को तो निकाल दो इससे। और ऊपर से क्या कह रहा है, भारत की मुक्त पहुंच हो जाएगी, हमें कोई रोकने वाला नहीं होगा, है ना। अमेरिका वाला बोलेगा, रशिया वाला बोलेगा, आओ भाई साहब ले लो, सब आपका ही है, कोई रोकने वाला नहीं, जितना निकालना है जहाज वहाज लेके आओ, 1000 जहाज लाए ठीक है निकालो यहां से जितना निकाल सकते हो, चले जाओ, हम आपको कुछ नहीं कहेंगे।
तो ये तो गया। अब ये कहता है कि आर्कटिक क्षेत्र भविष्य में विश्व के संसाधनों की कमी की भारी समस्या को सुलझाएगा। भारी समस्या यानी कि इसके पास इतने संसाधन है कि ये समस्याओं को ही सुलझा देगा। इसने ये जरूर बोला है कि यहां पे संसाधन है, विपुल है, लेकिन पूरे विश्व की समस्या को सुलझा देगा ये तो कहीं भी नहीं है। पूरे विश्व के संसाधनों की कमी को आर्कटिक सुलझा देगा, नो, ये कहीं भी नहीं, ये नहीं कह सकते हम। ये गया। फिर कहता है कि आर्कटिक के पास, इसके पास इससे ज्यादा रिसोर्स है। कैसे बोल दोगे भाई, इसके तो दबे पड़े हैं, हमें पता ही नहीं है अभी। अभी ये कहता है कि अगर ग्रीष्म काल में उसका बर्फ पिघलता है तो वहां भू राजनीति, भू राजनीति मतलब जियोपॉलिटिक्स, जियोपॉलिटिक्स का मतलब है geographical location base, geographical location के बेस पे आपकी वहां राजनीति। वही तो वो बोल रहा है कि उधर जितने भी कंट्रीज है, यूएसए हुआ, उसके बाद रशिया हुआ, वो भी उधर से लगता है, कनाडा हुआ, वो भी है, यूरोप के भी बहुत सारे देश है। मैंने आपको कोड भी बताया था, फाइंड स्कार, ये आठ देश है आपके। ऑप्शन इज बी। ठीक है, ठीक है, अभी आ गए ना सभी समझ में? थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है क्या आपको? ऐसा नहीं लग रहा कि बड़ा कितना आसान सी चीजें पूछ रहा है। हम जिस कॉम्प्रिहेंशन से इतना डर रहे थे वो तो डरने वाली बात ही नहीं है, हम तो फालतू में ही डरे बैठे थे इसको लेके। एक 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 ये डर बना दिया गया, सुनोगे आप, नहीं कॉम्प्रिहेंशन से नहीं होगा, जो बच्चा कॉम्प्रिहेंशन में लगा हुआ है वो अपना भविष्य बर्बाद कर लेगा, CSAT का भी कॉम्प्रिहेंशन से नहीं हो सकता। हम ये जरूर मान सकते हैं, मैं ये जरूर कह सकता हूं कि भाई चलो 25 क्वेश्चन आए आपके, हर साल 25, 26, 27 आ रहे हैं, 25 क्वेश्चन आए हैं, हो सकता है आपके 25 के 25 ठीक ना हो, 25 आपने अटेम्प्ट किए, आपके 6 गलत हो गए, ये मान के चलो, या 5 गलत हो गए। अभी भी इसका मतलब आपके 20 ठीक हुए, नेगेटिव मार्किंग में 2 जाएंगे, यानी कि 18 क्वेश्चन तो आपने ठीक किए ना बेटा।
18 तो ठीक किए ना, 18 से कितना पहुंचना है? अगर पीटी क्वालिफाई करना है तो हमें 27 पहुंचना है, यानी कि 9 क्वेश्चन ठीक करने हैं बस। और मैं तो ये भी कहता हूं 25 आपने किए, 25 आपने किए, चलो आपके 8 गलत हो गए, तब भी आप 14-15 क्वेश्चन तो आपके ठीक बन रहे हैं ना। 10 ही तो करने हैं, 10 से 12 एक घंटे में, क्या आफत है। 100% भी एक्यूरेट नहीं बनते, लेकिन मैं तो कह रहा हूं आप 90% एक्यूरेसी पे काम करोगे, 25 पैसेज करके आओगे, 20 करके आओगे, 17 आपके ठीक होने ही होने हैं। लेकिन उस डर को निकालना होगा, क्योंकि जब तक ये डर दिमाग में, बेटा पूर्व धारणा बना ली हमने, वो वो बताया था ना, महेश परेशान घूम रहा है, पीटी का रिजल्ट आया, अच्छा भाई गर्लफ्रेंड से लड़ाई हुई होगी, नहीं हो सकता भाई, है ना भाई, अच्छा पीटी पास नहीं हुआ। अगर आप पूर्व धारणा बना के चल दिए कि CSAT में कॉम्प्रीहेंशन से नहीं होगा, तो भाई मेरे पास इलाज नहीं है। इस पूर्व धारणा को त्यागना होगा। जितनी भी पूर्व धारणाएं इधर सॉल्व करेंगे, अपनी लाइफ में नहीं करेंगे उनको। इस बार फोड़ के रख देना, इस बार ध्यान रखना। वो जो 600-700 बच्चे मेंस लिखते हैं ना हिंदी माध्यम से, भाई मेरे अंदर दर्द है, मैं नहीं चाहता इतना कम बच्चा लिखे। जब मैं मेहनत कर रहा हूं और आपको ये मेहनत आपको रेयर मिलने वाली है बेटा, इस बार 3, 4, 5 हजार बच्चों को मेंस लिखना है। हम किसी भी पैरामीटर पे कहीं भी कमजोर नहीं है, बस मान लिया हम कमजोर है। बहुत सारे बच्चों के ऐसे एग्जाम्पल देता हूं, पीटी पास नहीं होता और बोलते हैं सर मीडियम चेंज कर ले क्या। क्यों भाई, आपने कभी मेंस लिखा? आपने कभी मेंस लिखा हिंदी माध्यम से? नहीं लिखा, फिर क्यों चेंज करना है? सर सब बोलते हैं कि हिंदी माध्यम से रिजल्ट नहीं आता, तो मतलब दूसरी की बात पे आपने इतना यकीन कर लिया, अपनी मेहनत पे यकीन नहीं है, दूसरे की बात पे यकीन है। अभी एक बार लड़के तो देखो, एक बार थोड़ा सा आमने सामने आओ तो सही, अच्छी तैयारी के साथ एक मेंस लिखो, नंबर आने का इंतजार करो, फिर देखो आपने क्या पढ़ा था और आपको क्या दिया है। बस। लेकिन पूर्व धारणाओं के पुतले बन गए हैं हमें। अल्टीमेटली ना हिंदी मीडियम में करेंगे ना इंग्लिश मीडियम में करेंगे। वो मैंने बोला था ना, ना राइट जाएंगे ना लेफ्ट लेफ्ट जाएंगे, बस खड़े रहेंगे। और खड़े रहने का मतलब अल्टीमेटली आप कुछ भी नहीं कर रहे, वहीं के वहीं हो आप।
हिचकिचाहट में जीवन निकाल दिया, पता चला एक साल गया, दो साल गया, तीन साल गया, चार साल बाद घर वाले बोलेंगे भाई कोई सी मास्टरी को कर ले भाई, बैंक की जॉब कर ले, एसएससी का अभी भी उम्र बचा है, एक दो अटेम्प्ट उधर लगा ले, पहले नौकरी कर ले। ये ias बनने का शौक बोलने लगते हैं, ये शौक बाद में पालना। अगर लीडर बनना है तो बेटा रिस्क तो लेना पड़ेगा। अभी कहता है डब्ल्यूटीओ का सदस्य होने के कारण डब्ल्यूटीओ भारत उन समझौतों से बंधा हुआ है जिन पर भारत समेत इसके सदस्यों ने हस्ताक्षर किए हैं, है ना। हम बहुत सारे एग्रीमेंट से बंधे हुए हैं एवं अनुसमर्थन किया है, उसको हमने बाद में रेक्टिफाई भी किया है, रेटिफाई भी किया है, रेक्टिफाई नहीं रेटिफाई। समझा जाता है कि कृषि समझौतों के कहां पे डब्ल्यूटीओ के अंदर जो कृषि समझौता उसके अनुच्छेद 6 के अनुसार कृषि उत्पादों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य, जिसको आप बोलते हो मिनिमम सपोर्ट प्राइस, उपलब्ध कराने से विकृति आएगी। अगर आप अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को एमएसपी दे रहे हो तो उससे विकृति आएगी, बाजार खराब होगा और, और इसे सीमाओं के अधीन रखा गया है। इसीलिए हमने क्या रखा है कि हमने समर्थन को क्या रखा है, उसकी हमने एक लिमिट बांध दी है कि इससे ज्यादा हम समर्थन नहीं देंगे, उसको हमने लिमिट कर दिया है। न्यूनतम समर्थन से उत्पन्न आर्थिक सहायता विकासशील देशों के लिए कृषि उत्पादन के मूल्य के 10% से अधिक नहीं हो सकती। तो इन्होंने बोला कि अगर आप विकासशील देश हो तो अगर एमएसपी के रूप में जो आपकी कृषि उत्पादों की सहायता है वो टोटल उसके 10% से ज्यादा नहीं हो सकती। किससे? कृषि उत्पादन मूल्य के। भारत का जो पीडीएस है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, उसके लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य और खाद्यान्न का सार्वजनिक स्टॉक होल्डिंग आवश्यक है। हमने पीडीएस सिस्टम लाया लोगों को खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए। अब कहते हैं उस पीडीएस के लिए हमें इस एमएसपी वाले न्यूनतम समर्थन मूल्य और खाद्यान्न का एक स्टॉक होल्डिंग रखना जरूरी है। और यह संभव है कि कुछ वर्षों में उत्पादकों को दी जाने वाली आर्थिक सहायता कृषि उत्पाद के मूल्य के 10% से ज्यादा हो जाए। जबकि नियम क्या कहते हैं, टेन परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए सहायता, लेकिन ये क्या कह रहे हैं, हो सकता है, संभव है कि आने वाले सालों में हमारी ये टेन परसेंट से ज्यादा हो जाए। तो पहला प्रश्न तो यही आया कि कहना क्या चाहते हो। कहना वो ये चाहता है कि डब्ल्यूटीओ में बहुत सारे एग्रीमेंट होते हैं, उस पे एग्रीकल्चर का भी एग्रीमेंट हुआ, भारत और अन्य देशों ने किया, लेकिन उसमें यह कहा कि अगर आप एग्रीकल्चर में अगर आप आर्थिक सहायता देते हो एमएसपी के रूप में तो उससे व्यापार खराब होता है, इसलिए हमें उस सहायता को लिमिटेड करना होगा। तो उसने बोला हम उस सहायता को समझौते में टेन परसेंट कर दिया, इस टेन परसेंट से ज्यादा नहीं होगी विकासशील देशों के लिए। लेकिन कह रहे भारत जैसा देश है, बड़ी पॉपुलेशन है, हमने लोगों को खाद्य सुरक्षा देने के लिए अपना पीडीएस चलाया हुआ है, और जिस तरह से हमें अपना पीडीएस चलाया हुआ है, हमें लोगों की बड़ी पॉपुलेशन है, उसकी खाद्यान्न सुरक्षा के लिए हमें ज्यादा क्या हो सकती है, ज्यादा जरूरतें और ज्यादा हमें सहायता देनी पड़ सकती है। और ऐसा हो सकता है कि भविष्य में कि कृषि उत्पादों के मूल्य का जो हमने समर्थन मूल्य का टेन परसेंट बोला है, इससे ज्यादा हम चले जाए, टेन परसेंट से भी ज्यादा जा सकते हैं। अब ये कहता है क्या मैसेज, कहना क्या चाहता है, ये मैसेज क्या दे रहा है? मैसेज देता है कि भारत को अपने पीडीएस को संशोधित कर देना चाहिए, कि आपका जो पीडीएस है ना उसको अमेंड कर दो। भारत को डब्ल्यूटीओ का सदस्य नहीं होना चाहिए। तीसरा, भारत के लिए खाद्य सुरक्षा व्यापार के साथ टकरा रही है। भारत अपने गरीबों को खाद्य सुरक्षा देता है। बताए क्या सही उत्तर होगा? ठीक है, क्या सही उत्तर है बताइए मुझे। सी सी सी, मैक्सिमम बच्चों का जवाब आ रहा है सी। सी, ओके।
53 का आंसर है सी। देखो इसने साफ कहा कि एक तरफ समझौता है और दूसरी तरफ हमारे खाद्य सुरक्षा है, तो यानी कि वो समझौता क्या है, भारत की खाद्य सुरक्षा के साथ टकराव कर रहा है कि अगर हम भारत की फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करते हैं तो 10% से ज्यादा जा सकता है, और वो डब्ल्यूटीओ के व्यापार के जो समझौते हैं उसके अगेंस्ट जा रहा है। तो साफ है कि जो खाद्य सुरक्षा और व्यापार के साथ टकराव की स्थिति उत्पन्न हो रही है। तो भारत को पीडीएस को संशोधित कर देना चाहिए। पीडीएस संशोधित करने की बात नहीं है, बात यह है कि अगर हम वो कर रहे हैं तो वो दूसरी चीज हो रही है, टकराव की स्थिति उत्पन्न हो रही है। डब्ल्यूटीओ का सदस्य नहीं होना चाहिए, ये तो बात कहे नहीं, ये मैसेज दे रहा है कि, कि डब्ल्यूटीओ की सदस्यता त्याग दो। फिर कह रहा है भारत को अपने, भारत अपने गरीबों को खाद्य सुरक्षा देता है, वो तो दे ही रहा है। मैसेज ये है कि अगर वो खाद्य सुरक्षा देता है तो उधर से टकराव हो रहा है, तो सी ऑप्शन इसका ज्यादा सही है। देखो जो ये इतना क्लोजली कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है ना बेटा, ये प्रैक्टिस से रिमूव होगा। अगर आप सोचोगे कि सीधा यही पैसेज जाके, सपोज करो ये सेम पैसेज जाके आप यूपीएससी एग्जाम हॉल में अटेम्प्ट करोगे तो नहीं होगा। इस बात को ध्यान रखना, क्योंकि ऑप्शंस इतने क्लोज है ना कि मल्टीपल टाइम, हंड्रेड्स टाइम आप एक्सरसाइज करोगे तब आपको फाइन लाइन समझ में आना शुरू होगी। नेक्स्ट पैसेज, भारत की शिक्षा प्रणाली उस व्यापक शिक्षा प्रणाली के नमूने पर बनी है जो यूरोप में 19वीं शताब्दी में विकसित हुई और बाद में विश्व में फैल गई। कहते हैं भारत में जो हमने एजुकेशन का सिस्टम अपनाया हुआ है ना, वो उस एजुकेशन सिस्टम पे है जो नाइनटीन सेंचुरी में विकसित हुई थी और बाद में पूरे दुनिया में फैल गई। और जो इस एजुकेशन प्रणाली नाइनटीन शताब्दी की, इसका उद्देश्य था कि बच्चों को अच्छे नागरिक बनाएं और उत्पादक श्रमिकों के रूप में उनको अनुकूलित किया जाए। यह व्यवस्था औद्योगिक युग के लिए उपयुक्त थी। कह रहे आपने ये सिस्टम जो लेके आए थे ठीक था, लेकिन वो इंडस्ट्रियल एज के लिए सही था, इंडस्ट्रियल एज के लिए तो ठीक था ये हमारा, जिसमें सीमित क्षमता वाले अनुपालनकर्ता श्रमिकों की लगातार पूर्ति की मांग थी, क्योंकि इस इंडस्ट्रियल एज में हमें ज्यादा एबिलिटी की जरूरत नहीं थी, सीमित स्किल वाले हमें क्या चाहिए थे, श्रमिक चाहिए थे। वो आए, उन्होंने काम किया, मशीनों की तरह उत्पादन किया।
हमारे शिक्षण संस्थान ऐसे कारखाने की तरह है। अब कहता है कि हमारे जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ऐसे कारखानों की तरह है जिसमें घंटियां बजती है, वर्दियां होती है, घंटी बजी सुबह आठ बजे बजेगी, हम वो थ्री उसमें ना तारे जमी पे कस के जूता, कस के जूता, कस के बेल्ट है ना, कंधे पर जिम्मेदारी लेकर निकली सवारी, दुनिया का नारा डटे रहे हम, मंजिल का इशारा बढ़े रहे हम। तो घंटियां बजती है, ड्रेस पहनते हैं, स्कूल जाते हैं, लंच होता है, आधा घंटा खेलते हैं, फिर किताब पढ़ेंगे, फिर घर पे आ जाएंगे, पूरे दिन होमवर्क करेंगे, फिर ऐसे ही हो जाएगा। तो हमारे शिक्षण संस्थान कारखानों की तरह है जहां पे घंटियां बजती है, वर्दियां होती है और शिक्षार्थियों के जत्थे तैयार किए जा रहे हैं और ऐसे शिक्षार्थी अनुपालन के लिए बनाए जा रहे हैं। क्या बाद में क्या करेंगे? फॉलोअर्स के लिए ना, अनुपालन के लिए बनाए जा रहे हैं। किंतु कहता है किंतु आर्थिक दृष्टिकोण से अगर हम इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, आज का वातावरण पूर्णतः भिन्न है। आप जो इंडस्ट्रियल एज में थे नाइनटीन सेंचुरी, वो युग और आज का युग बिल्कुल अलग है। एक यह एक जटिल, अस्थिर और भूमंडलीय रूप से अधिक संबंधित विश्व है। पहले से ज्यादा जटिल, एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट एक नया युग है आज का। अजम्पशन क्या है इस पैसेज में? वो कहना, मतलब इस पैसेज को पढ़ने के बाद उसका माइंडसेट समझ गए ना, माइंडसेट क्या है उसका बताओ। भारत को अपनी त्रुटिपूर्ण शिक्षा प्रणाली के कारण तत्वतः विकासशील देश बना हुआ है। मैं ना, भारत अपना विकासशील देश इसलिए बना हुआ है क्योंकि हमारे पास ऐसी एजुकेशन सिस्टम है। सेकंड, आज के शिक्षार्थियों के लिए नए युग के कौशल समूह को प्राप्त करना जरूरी है। काफी संख्या में भारतीय शिक्षा प्राप्त करने के लिए, काफी संख्या में भारतीय यानी कि इंडियंस शिक्षा प्राप्त करने के लिए विकसित देशों में जाते हैं क्योंकि वहां की शिक्षा प्रणालियां उनके समाजों का पूर्ण प्रतिबिंब है जिनमें वे कार्य करती है। क्या जबरदस्त पैसेज है। कहता है कौन सी पूर्व धारणा ठीक है, बताओ। 54 अजम्पशन है तो पैसेज में रहना पड़ेगा, है ना, अजम्पशन है तो पैसेज में रहना पड़ेगा, पैसेज में ही रहना पड़ेगा।
देखो बात करते हैं तीसरे स्टेटमेंट की। इसने क्या कहा, काफी संख्या में भारतीय लोग शिक्षा प्राप्त करने के लिए विदेशों में जा रहे हैं और उन समाज इसलिए जा रहे हैं क्योंकि वहां पे जो एजुकेशन है उनके समाज को बेटर रिप्रेजेंट करती है। कहां है इस पैसेज में भारतीय लोग जा रहे हैं, विदेश में जा रहे हैं, शिक्षा प्राप्त कर, कहीं है, कहीं है इस पैसेज में? मुझे जवाब दो, इस पूरे पैसेज में आपको कहीं नजर आ रहा भारतीय विदेश जा रहे हैं शिक्षा प्राप्त कर लिए और वो इसलिए कर रहे हैं कि वहां की शिक्षा ज्यादा उपयुक्त है? नो, तीसरा नहीं है, तीसरा नहीं है, तो तीसरा नहीं है तो निकालो, तीन को यहां से निकालो, तीन को यहां से निकालो और तीन को यहां से निकालो, उत्तर निकल के आ गया, बी ऑप्शन है। क्योंकि हम नाइनटीन सेंचुरी की एजुकेशन सिस्टम है, आज का दुनिया बिल्कुल अलग है, तो नए स्किल्स चाहिए हमें। ओके, और ये कह रहा है कि भारत अपनी पुरानी शिक्षा के कारण ही आज विकासशील देश बना हुआ, ये भी बात हम नहीं कह सकते। केवल दो। नेक्स्ट चले, एक और पैसेज है, कहता है आहार नियंत्रण, जिसको आप बोलते हो डाइटिंग, डाइटिंग का कंसेप्ट चल रहा है ना नया, आहार नियंत्रण का जो प्रचलन है महामारी बन चुका है। जिसको भी देखो डाइटिंग पे है, वजन नहीं बढ़ाना है ना, थिन इज इन है ना, इन दिनों है ना कंसेप्ट थिन इज इन, जो पतला है दुबला है वो इन है, इन का मतलब वो ठीक है, उस कंसेप्ट की बात कर रहा है। आहार नियंत्रण का प्रचलन महामारी बन चुका है, हर कोई एक श्रेष्ठ शरीर प्राप्त करना चाहता है, उनके तरीकों की तलाश कर रहा है कि मैं कैसे एक अच्छी शरीर को बनाऊं। हम सभी संजातीयता यानी कि एथनिसिटी, एथनिसिटी, अनुवांशिकी, जेनेटिक्स, अपनी फैमिली हिस्ट्री, अपने लिंग, अपनी आयु, अपनी शारीरिक और मानसिक और आध्यात्मिक स्वास्थ्य स्थिति, जीवन शैली और वरीयता के संदर्भ में भिन्न भिन्न है। हम सभी लोग एक दूसरे से अलग है। किस दृष्टिकोण से? अपनी सजातीयता की, अनुवांशिकी की, फैमिली हिस्ट्री से, लिंग से, आयु से, हमारा सबका मेंटल फिजिकल जो हेल्थ का स्टेटस भी अलग-अलग है।
जीवन शैली हम सबकी अलग है, सबकी प्रेफरेंस अलग है। इस कारण से कहता है, इस कारण से हम किस आहार को सहन कर सकते हैं और किस आहार के प्रति संवेदनशील है, इस मामले में भी भिन्न है, क्योंकि हमारे अंदर इतनी सारी वैरायटी है, तो इस कारण से हमें अपने आहारों में भी वैरायटी है। हो सकता है किसी के लिए कोई सा आहार ठीक है, किसी के लिए नहीं है, किसी के लिए सेम चीज हेल्दी है, किसी को वो अनहेल्दी फील करा सकती है। कहते हैं तो उस हिसाब से हमारी आहार प्रणालियां भी एक दूसरे से अलग-अलग है। अतः हम वास्तव में अनेक अनेक जटिलताओं में कमी एक आहार या आहार पुस्तिका में नहीं ला सकते कि इतनी सारी जो कॉम्प्लेक्सिटीज थी इसको सिर्फ एक डाइट चार्ट, एक डाइट चार्ट से हम उसको सॉल्व नहीं कर सकते। यह विश्व भर में मोटापे पर नियंत्रण रखने में आहार की विफलता को स्पष्ट करता है। पैसेज कहता है कि हम इसलिए मोटापे को नियंत्रित नहीं कर पा रहे क्योंकि हम डाइट चार्ट को फॉलो कर रहे हैं, इन सारी चीजों को तो देख ही नहीं रहे। कहता है जब तक कि हमारा वजन बढ़ क्यों रहा है उन कारणों को भली भांति समझा नहीं जाएगा। वो कारण हो सकता है आपका एथनिसिटी, वो कारण हो सकता है आपका जेनेटिक्स, वो कारण हो सकता है फैमिली हिस्ट्री, वो हो सकता है लिंग, वो हो सकता है आयु, physical mental status, health, lifestyle. कहता है जब तक उन कारणों को भली भांति नहीं समझ सकते हम दूर नहीं किया जाएगा। और जब अब तक आदतों को स्थायी तौर पर, अब तक नहीं जब तक, और जब तक आदतों को स्थायी तौर पर नहीं बदला जाएगा कोई आहार शायद सफल हो जाए। कहते हैं कि आहार जो आप ये डाइटिंग की बात कर रहे हो सफल नहीं होगा। कारणों को जानना होगा, आदतों को बदलना होगा। क्या इन्फरेंस है? इन्फरेंस कहता है मोटापा विश्व भर में एक महामारी बन गया है। ओके, मतलब आपका जजमेंट क्या आया इस पैसेज को पढ़ के? इस पैसेज को पढ़ के आपका जजमेंट, आपका ओपिनियन क्या आया? दुनिया में एक महामारी बन गया, बहुत से लोग श्रेष्ठ शरीर प्राप्त करने की धुन में लगे हैं। मोटापा तत्वतः एक असाध्य रोग है, इसको ठीक नहीं कर सकते। मोटापे के लिए कोई पूर्ण आहार या एक समाधान नहीं है कि सिर्फ आप किसी डाइट से उसको कंट्रोल कर दोगे। कह रहा है डाइटिंग उसका पूर्ण समाधान या कोई एक सिंगल आपके पास सॉल्यूशन नहीं है। ठीक है, मैक्सिमम बच्चे जवाब दे रहे हैं डी।
समझ गए ना भाई? पूरा पैसेज पढ़ के आपको क्या पता चला कि आप सिर्फ डाइटिंग से मोटापे को कंट्रोल नहीं कर सकते, आपको बहुत सारे और कारणों को भी जानना पड़ेगा। तो इन्फ्रेंस क्या है? मोटापे के लिए कोई पूर्ण आहार नहीं है, कोई सिंगल सॉल्यूशन नहीं है। जब तक हमें कारणों का पता नहीं चलेगा तब तक हम मोटापे की समस्या का समाधान नहीं कर सकते। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर बी वाला क्यों नहीं, हर कोई श्रेष्ठ शरीर प्राप्त करने की धुन में लगा हुआ है। इस पैसेज को पढ़ के आप, आप ये ओपिनियन है क्या आपकी, हर कोई श्रेष्ठ शरीर? वो तो उसने बोला कि हर कोई चाहता है, लेकिन पूरा पैसेज पढ़ के ओपिनियन तो यही बना कि भाई सिर्फ डाइट से कुछ नहीं होने वाला। अगर आपको अच्छा शरीर चाहिए, मोटापे से मुक्ति चाहिए, तो बाकी सारी चीजें देखनी होगी। ये आपका ओपिनियन बना है, ठीक है। ठीक है, नेक्स्ट पैसेज को पढ़ो, आप इसको खुद ही पढ़ो, जल्दी से पढ़ो इसको। एक धान्य कृषि मतलब मोनोकल्चर, मोनोकल्चर। पढ़ लिया? ठीक है, नेक्स्ट चलो। क्रूशियल मैसेज क्या है?
क्रूशियल मैसेज क्या है? कहता है फसल आनुवांशिकी विविधता को सुरक्षित रखना जलवायु परिवर्तन के प्रभावों के विरुद्ध एक बीमा है। बहुत अधिक जोखिम होने के बावजूद विश्व में खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करने का एकमात्र उपाय मोनोकल्चर ही है। अधिक से अधिक आनुवांशिक तौर पर रूपांतरित फसलें ही केवल खाद्य संकट से विश्व की रक्षा कर सकेगी। जलवायु परिवर्तन और उससे होने वाले खाद्य की कमी से एशिया और उत्तरी अमेरिका सबसे बुरी तरह से प्रभावित होंगे। बताइए क्वेश्चन नंबर 56। ज्यादातर बच्चे प्रेरणा, मीनू, पवन, ममता, सुषमा, किरण, ऋषि, ड्रीम यूपीएससी, छाया और प्रतिभा नाथ सब बोल रहे हैं ए। इस प्रश्न का सही उत्तर है ये। क्या कहता है? मोनोकल्चर के तो जोखिम है, तो यहां पे क्या कह रहा है? मोनोकल्चर ही आपको बचा सकती है। कहां है ये? मोनोकल्चर ही बचा सकती है। ये तो गया, ये तो जोखिम है भाई, इससे कैसे बच जाओगे आप? ओके, फिर ये कहता है कोई एकमात्र अगर पीड़क रोग या पीड़क विश्व भर की सारे खाद्य उत्पादनों का समूल विनाश कर देगा। अगर एक ही फसल आ रही है भाई, आपने पूरी दुनिया में एक जैसी फसलें उगाई, यहां भी इंडिया, अफ्रीका, यूरोप, है ना, कोई एक एक क्या आया, एक पीड़क आया, पूरी दुनिया भर की फसलों को समाप्त कर देगा, सिंगल कोई रोग। किस पे डिपेंडेंट रहोगे? बाकी तो आपने सब उपजाना ही बंद कर दिया। तो एक भयप्रद संभावना है कि इसकी बढ़ती हुई और अपेक्षाकृत जनाढ्य जनसंख्या दुनिया की 70% और खाद्य का उपयोग करेगी। मतलब आज जितना उपभोग कर रही है, आज के उपभोग से 70% ज्यादा उपभोग करेगी। कब तक? 2050 तक। और जैसे ही जलवायु बदल रही है, क्लाइमेट चेंज हो रही है, तो जोखिम भी बढ़ गए हैं। जैसे जैसे ग्रह गर्म होगा, मानसून वर्षा में तीव्रता आएगी, एशिया की कृषि भूमियां बाढ़ग्रस्त हो जाएगी, उत्तरी अमेरिका को ज्यादा गहन सूखे का सामना करना पड़ेगा, फसल के नए परिणाम, है ना, फसल के रोग और ज्यादा बढ़ जाएंगे। यानी कि अगर एक फसल पे आप डिपेंडेंट हो तो और ज्यादा समस्याएं पैदा हो जाएगी। तो हमें डाइवर्सिफिकेशन की ओर जाना होगा। ये रिपीटेड है बेटा, हर साल पूछ रहा है वो, हर साल आपसे मोनोकल्चर का इंपैक्ट पूछ रहा है, मोनोकल्चर का इंपैक्ट पूछ रहा है, हर साल वो आपसे क्लाइमेट चेंज पे पूछ रहा है, है ना। ये बड़े फिक्स क्वेश्चन है और फिक्स पैटर्न है।
ठीक है, एक और कीजिए, ये वाला, ये वाला पैसेज और कीजिए। सस्ते और प्रचुर मांस की तलाश के परिणाम स्वरूप फैक्ट्री फॉर्म बनाए गए हैं। पढ़ो इसको। अभी बस 10 मिनट और चलेगी क्लास, 10 मिनट के बाद आपकी क्लास को ओवर करते हैं। 10 मिनट और बेटा, है ना, 10 मिनट और देखिए, 10 मिनट और। मुझे भी भूख लगी है, कोई बात नहीं। क्या क्रूशियल मैसेज है, कहना क्या चाहते हैं? कहता है औद्योगिक पशुपालन, इंडस्ट्रियल फार्मिंग, बड़े पैमाने पर मांस का उत्पादन करना सस्ता होगा और ये गरीब देशों को प्रोटीन का पोषण देगा। मांस उत्पादन उद्योग पशुओं के प्रति क्रूरता के विरुद्ध कानूनों का उल्लंघन करता है। औद्योगिक पशुपालन के द्वारा बड़े पैमाने पर मांस उत्पादन अवांछनीय है और इसको तुरंत रोक देना चाहिए। और मांस उत्पादन की पर्यावरणीय लागत अधारणीय होती है और इसका उत्पादन औद्योगिक पशुपालन से किया जाता है।
डी, ठीक है। देखो इसका आंसर है डी। आप खुद ही देखो बेटा ये क्या कह रहा है इस पूरे पैसेज में देखो। इसने बोला अभी आप मांस उत्पादन पे उतर गए, है ना, लोगों की जरूरतों को पूरा करने के लिए मांस की तलाश में बड़े बड़े फैक्ट्री फॉर्म खोल दिए। अब अधिक से अधिक पशुओं को क्रूर रूप से और शोचनीय दशाओं के साथ छोटे छोटे आपने बाड़ों में ठुसा दिया, है ना, ढेरियों में ठूस दिया। अब विश्व में अब ये कह रहा है इसके जो आप इस तरीके से जो ये काम कर रहे हो ना, इससे पूरी दुनिया में स्वास्थ्य संबंधी बहुत सारी महामारियां आ गई, एक देश से दूसरे देश में चली जाएगी क्योंकि वैसे ही ऑलरेडी पूरा विश्व आपकी प्लेट पे आ चुका है। तो देशांतरीय महामारियां उठ खड़ी हुई है। प्रॉब्लम इससे हो गए आपके हेल्थ इश्यू, बहुत सारे हेल्थ इश्यू हो गए इस तरह से आपके इंडस्ट्रियल फार्मिंग से। जैसे एवियन फ्लू का एग्जांपल दिया, कहता है विश्व भर में पशुधन का पालन लगातार बढ़ती हुई क्रूर और तंग दशाओं में किया जा रहा है। पशु अपना लघु जीवन, छोटा सा जीवन है, ठूस ठूस के भर दिया उनको, वहां पे आर्टिफिशियल लाइट दे रहे हो आप उनको, उनको एंटीबायोटिक्स खिला रहे हो, ग्रोथ के हार्मोन दे रहे हो, और बस वो जिंदा है उस दिन तक जिस दिन तक वो मरने का दिन नहीं आ जाता, और कुछ नहीं कर रहे हो। उसके बाद कहता है मांस उत्पादन से आप जो आप मांस उत्पादन कर रहे हो इससे जल भी ज्यादा खपत हो रही है, है ना, वाटर का ज्यादा कंजप्शन। कहता है एक किलोग्राम मांस के लिए पंद्रह हजार लीटर की जल की जरूरत है, जबकि एक किलोग्राम धान के लिए सिर्फ चौंतीस सौ लीटर जल की जरूरत है। और कहता है एक किलोग्राम अंडे के लिए तैंतीस सौ लीटर और एक किलोग्राम आलू के लिए ढाई सौ लीटर। यानी कि आपका तो मांस उत्पादन, मांस उत्पादन से जल भी ज्यादा कंज्यूम हो रहा है, जल भी कंज्यूम ज्यादा हो रहा है, वाटर का ज्यादा मिसयूज हो रहा है, उसके साथ आपको हेल्थ इश्यूज भी बहुत सारे हैं। ओके, तो इसने क्या कहा, मांस उत्पादन का जो एनवायरमेंटल कॉस्ट है वो ज्यादा है बेटा। कितना पानी इस्तेमाल कर रहा है, इसी पानी में आप देखो कितना धान उग सकता था, कितने आप अंडे पैदा कर सकते थे, कितना ही आलू पैदा कर सकते थे। तो सस्टेनेबल नहीं है, सस्टेनेबल नहीं है। कह रहे ये अवांछनीय है और इसको तुरंत रोक देना चाहिए। अवांछनीय नहीं बोला उसने, जरूरत तो है लेकिन सस्टेनेबल नहीं है। उसके अलावा बात क्या रहे, पशु क्रूरता का उल्लंघन करता है, पशु क्रूरता की बातें नहीं हो रही है यहां पे। और ये कहता है औद्योगिक पशुपालन बड़े पैमाने पर मांस का उत्पादन करना सस्ता है, सस्ता नहीं है भाई। और गरीब देशों के प्रोटीन देना देगा ये, मांस कहां सस्ता है? एक किलो आलू लाओगे आप चालीस रुपए में, बीस रुपए में, पूरा परिवार खाएगा। एक किलो मीट लेके आओगे आप, एक किलो चिकन मटन जो भी आप खा रहे हो नॉनवेज, उसकी कीमत देखो, आप कीमत देखो उसकी, वो सस्ता पड़ेगा या महंगा पड़ेगा, आप बस देख लेना वो सस्ता है या महंगा है। वैसे भी अगर आप देखना चाहो सस्ता कहां है, ठीक है। तो आज इतना ही रखते हैं। इवनिंग में सवा पांच बजे बेटा होगा session है ask me anything, ask me anything, आप सभी बच्चों के आस्क मी एनीथिंग। अभी पीटी आने वाला है, पांच जून के दिन पीटी है हमारा, पांच जून के दिन। बहुत सारे सवाल आ गए होंगे, करंट अफेयर कैसे करें, सब्जेक्ट को कैसे लेके चले, आपके बहुत सारे पर्सनल डाउट है, उसी को सॉल्व करने के लिए सवा पांच बजे आज वन आवर का session है, एक, एक घंटे का session है आस्क मी एनीथिंग। आप अपने जवाब सवाल लेके आइए और मुझसे जवाब पाइए। और यकीन मानिए अगर आपके सवाल बहुत जेन्यून है और आपका मेरा जवाब आपको मिल गया तो आपका 2022 ना 5 जून का दिन बर्थडे बना देगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपकी ज्योग्राफी ऑप्शनल है, हिंदी माध्यम है, तो आप मेरे साथ पढ़ सकते हैं। प्लस पर ऑलरेडी कोर्स चल रहा है, एथिक्स जीएस पेपर 4 कंप्लीट है बेटा, प्लस पे जाइए। और याद रखना आज रात 12 बजे तक आपका ऑफर चल रहा है, 20% यूपीएससी ने सीट बढ़ाई है और अनअकैडमी ने, देखो यूपीएससी ने सीट बढ़ाई है 20% और अनअकैडमी ने फीस घटा दी है 20%, फीस घटा दी है 20%। लेकिन ये ऑफर आज रात 12 बजे तक ही है। और मैं फिर से कहता हूं, अगर आप हिंदी माध्यम से तैयारी कर रहे हो, आपकी सफलता का रास्ता बेटा इसी कोड से जाना है। यह बात आपको 22 में समझ में आ जाए, 23 में आ जाए, 24 में आ जाए, 25 में आ जाए, रास्ता यहीं से जाएगा अगर हिंदी माध्यम से हो तो। इस कोड को जितना समय रहते आप इस्तेमाल कर लोगे, फ्री क्लासेस में जो बच्चा सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है उसमें, उतना ही जल्दी आपकी लाइफ और आपका रास्ता आसान हो जाएगा। तो NAVEEN1 कोड को आप इस्तेमाल करें। बहुत और मेरे कोर्स चल रहे हैं, आपदा प्रबंधन, निबंध लेखन, नैतिकता की अदालत, ये सब अनअकैडमी लर्निंग लर्नर ऐप है, इसको आप डाउनलोड कर लेना, सब फ्री है। और अगर आपको कम्युनिटी पे मुझे फॉलो करना है, याद रखना बेटा, कम्युनिटी, कम्युनिटी भी आपको लर्नर ऐप पे ही मिलेगी। कल जो मैंने एनवायरमेंट की क्लास, जो ज्योग्राफी की क्लास ली थी ना, बायोम डिस्कस किया था और उसका वो कंटेंट मैंने बोला था मैं बायोम का कंटेंट भेजूंगा, यूपीएससी बाहर नहीं पूछेगा, वो ऑलरेडी मैंने कम्युनिटी पे डाल दिया है। तो जिस बच्चे ने फॉलो नहीं किया जाके कम्युनिटी से उसको ले सकता है।
अभी जितना भी वैल्यू एडेड मटेरियल है और एक्सक्लूसिव है, तो भाई मैं उसी बच्चे को दूंगा जो मुझे ढूंढता हुआ आएगा। सीधी सी बात है, इसमें पैसा तो कुछ लग नहीं रहा, आपका पैसा नहीं है। और अगर आप इतनी तकलीफ भी नहीं कर सकते कि लर्नर ऐप को डाउनलोड करो और मुझे कम्युनिटी में आके फॉलो करो, तो कोई बात नहीं है ना। अब सारी जिम्मेदारी मैंने थोड़ा ना ले ली। आप घर बैठे रहो, आपका गेट नॉक करो, नॉक नॉक, आप पूछो कौन है, मैं बोलूं नहीं नवीन तंवर सर आए हैं अनअकैडमी से, लो बेटा आपके लिए मैं किताब लेके आया हूं, पढ़ लो, आपको ias बनना है। ऐसा तो नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। थोड़ा तो कदम आपको भी चलने होंगे। और ये आपका स्कोर बूस्टर सीरीज है, ये मंडे से फ्राइडे चलती है, सुबह 10 बजे, prelims में हेल्प करेगा। बहुत सारी फ्री मेगा टेस्ट सीरीज है, ये हिंदू पे है, CSAT प्रैक्टिस पे है, इसको भी लगाइए। आज से नए बैच लॉन्च हो रहे हैं 2022-23 के लिए, बाइलिंगुअल, हिंदी, इंग्लिश सब तरह के बैच है अनअकैडमी के पास। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको ये session पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करना। इवनिंग में 5:15 बजे मिलेंगे आस्क मी एनीथिंग, अपने सारे सवाल लेके आओ बेटा, सबका जवाब मिलेगा आपको, है ना। Bye bye, take care.